चलिए नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आज के क्लास में। और आज के क्लास में हम लोग 62 नंबर सेट को डेली जो आपका 40 नंबर सवाल आते हैं, 40 नंबर जो डिस्कशन को, 40 नंबर जो टेस्ट होते हैं, उसी क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे आज की क्लास को, ठीक है। तो सभी लोग फटाफट जुड़ जाएंगे आज की क्लास में, सभी लोग फटाफट जुड़ जाएंगे आज की क्लास में। जो भी क्वेश्चन है वो आपके एग्जाम ओरिएंटेड सारे सवाल हैं। ये आपका पहला सवाल है आपकी स्क्रीन पे देखने को, तो यहां से देखिएगा, ये पहला सवाल आपके स्क्रीन पे है ना। राधे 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 सभी को गुड मॉर्निंग। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि पचहत्तर सौ रुपया की राशि दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर एक निश्चित समय में, एक सर्टन टाइम में, एक निश्चित समय में, एक सर्टन टाइम में ये नौ हजार पचहत्तर हो जाती है। एक बात समझेंगे कि यहाँ पे एक बात समझेंगे कि मूलधन आपका, मूलधन आपका पचहत्तर सौ रुपया था और ये अमाउंट हो गया, अमाउंट कितना हो गया। अब यहाँ पे पहले इसको काटते हैं तो ये कट जाएगा आपका पच्चीस तिया पचहत्तर और ये काटेंगे, अगर पच्चीस से काटेंगे तो पच्चीस तिया पचहत्तर और यहाँ पे आ गया आ गया पच्चीस तिया पचहत्तर और यहाँ पे संतावन, तो पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और पच्चीस तिया पचहत्तर ये आ गया। फिर इसको अगर हम कट करते हैं तो ये कट करने के बाद तीन से कटेगा ये सौ बार में और ये कटेगा आपका एक सौ इक्कीस बार। मतलब यहां से देखने को मिल रहा है, हेलो, यहां से देखने को मिल रहा है सौ रेशियो में देखे तो सौ था, हो गया एक सौ इक्कीस। एक बात समझेंगे, रेट आपका टेन परसेंट था, रेट आपका देखने को मिला कि यहाँ पे टेन परसेंट था, तो टेन परसेंट को आप क्या लिख सकते हैं, तो टेन परसेंट को आप लिख सकते हैं एक बटा दस। मतलब यहां से बात समझेंगे कि ये दस था, हो गया ग्यारह, तो यहाँ पे कितना इसको कितना पावर चढ़ाएंगे कि सौ हो जाएगा और इसका कितना पावर चढ़ाएंगे एक सौ इक्कीस हो जाएगा। तो ये आपका स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो टाइमिंग होगा, तो ये जो टाइमिंग होगा वो कितना साल का होगा, दो वर्ष के रहा होगा। मतलब ये कहने का बात हुआ कि पचहत्तर सौ दस परसेंट की दर से दो सालों में इतना हो जाता है, दो सालों में इतना हो जाता है। अब यहाँ पे टाइमिंग पता चल गया कि हम लोग मूलधन और मूलधन और प्रिंसिपल और यहाँ पे अमाउंट की रेशियो देखे तो यहाँ पे सौ से एक सौ इक्कीस हो गया। अब जब रेट को जब तोड़े तो दस का स्क्वायर ये है, ग्यारह का स्क्वायर है, जो स्क्वायर है कहने का मतलब वही टाइमिंग है। तो पूछ रहा है कि सिंपल इंटरेस्ट क्या होंगे उतने ही टाइम पे, वही धन पे, वही रेट पे, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड रेट आपका वही रहना चाहिए और टाइमिंग भी वही, साधारण ब्याज की दर से कितना होगा साधारण ब्याज, तो यहाँ पे दस दूनी बीस परसेंट निकाल देंगे।
इसका बीस परसेंट जब निकालेंगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, पंद्रह सौ। पंद्रह सौ मतलब बी इसका सही उत्तर होगा। तो सभी लोग का आंसर आ रहा है। जैन विनय कुमार, जन्मे विजय कुमार, हाँ ठीक है, अरब कुमार, ठीक है, न्यास अहमद सलीम, कुंद कमलेश का भी आंसर आ गया इतना। बहुत बेहतरीन सवाल था। यहाँ पे केंद्रक की बात किया है तो केंद्रक की कॉन्सेप्ट को समझना कि जब भी अगर बात किया जाए, केंद्रक निकालने की बात किया जाए तो ये x1 और ये y1, ये कोऑर्डिनेट आपका x2 y2 और ये कोऑर्डिनेट आपका x3 y3 अगर है, तो जब केंद्रक की निकालने की बात करें, सेंट्रॉइड निकालने की बात करें, तो यहां से x, x1 plus x2 और x3 बटा तीन करेंगे और यहां से y1 y2 और y3 बटा आपका थ्री करेंगे, है ना। क्वेश्चन के साथ साथ आपके जो भी कॉन्सेप्ट होंगे वो सारे कॉन्सेप्ट को लिखते हुए चलेंगे। और एक बात और समझना कि अगर इसके मिड पॉइंट से मिड पॉइंट, त्रिभुज के मिड पॉइंट को मिलाने पर जो आपका त्रिभुज बना, इसका जो कोऑर्डिनेट होगा उसका भी कोऑर्डिनेट्स अगर निकालेंगे, केंद्र का केंद्र सेंटर निकालेंगे, ये अगर कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, ये कोऑर्डिनेट आपका दिया, इसका सेंट्रॉइड भी निकालेंगे तो बड़े त्रिभुज का भी सेंट्रॉइड वही हो जाएगा। कल एक सवाल आया था, कल इस सवाल आपको बता बता भी रखे थे। तो यहां से हमको सेंट्रॉइड की अगर बात करें तो सेंट्रॉइड निकालने के लिए क्या करेंगे, ये x1, x2, x3, तो चार दो छह, छह बटा तीन। अगर कोऑर्डिनेट की बात करें छह दो, छह में से दो गया चार, चार और दो, तो यहां भी आपका आ जाएगा कितना, छह बटा, मतलब ये आ गया दो और दो, कोऑर्डिनेट आ गया टू, टू कोऑर्डिनेट आ गया, option number C, option number C इसका राइट आंसर आ गया, दो दो आ गया, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हम्म, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल। यहां पे देखिए three cos square theta, four sine theta और वन जीरो दिया है। ये चीज देखने को मिल रहा कि ये द्विघात समीकरण के रूप में ये है। द्विघात समीकरण के रूप में अगर ये दिया हुआ है, पहले यहाँ द्विघात समीकरण में सभी जगह x होते हैं, यहाँ cos है और यहाँ साइन है, तो cos को चेंज करना पड़ेगा साइन में। तो साइन में अगर cos को चेंज करेंगे तो ये one one minus sine square theta और four sine theta plus one equal to zero. तो यहां से देखेंगे ये अगर तीन गुना हुआ तो तीन गुना हुआ, ये three minus three sine square theta कर लेते हैं।
अब देखिए यहां से minus three sine sine square theta, ये द्विघात समीकरण में कन्वर्ट कन्वर्ट करने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। साइन थीटा और तीन एक चार, ये आ गया आपका कितना। हम यहाँ पे एक बात समझते हैं कि यहाँ पे अगर हम यहाँ पे माइनस गुना कर दें, दोनों तरफ अगर माइनस गुना कर दें तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री साइन स्क्वायर थीटा, आसान हो जाएगा, ठीक है, ये साइन थीटा और minus four equal to zero. एक बात समझिए, ये द्विघात समीकरण में आ गया कि नहीं? ये द्विघात समीकरण अगर साइन थीटा को एक्स मानते हैं, three x square plus four sine four x और minus four equal to zero, ये द्विघात समीकरण में आ गया। चलिए तो यहां से एक बात समझिएगा कि इसको द्विघात समीकरण में तोड़ना है, तो द्विघात समीकरण में तोड़ने के लिए गुना करने पर इतना आना चाहिए और जोड़ने घटाने पे इतना आना चाहिए। यहां से हम लोग देखो क्या करेंगे, साइन स्क्वायर थीटा, आप अगर यहाँ एंगल भी लेंगे तो एंगल से भी डिफाइंड नहीं होगा, इस बात को ध्यान रखना। तो यहां से आप तोड़ेंगे तो क्या यहां रखें जो कि ये आ जाएगा फोर और ये प्लस फोर साइन थीटा आ जाए, तो सिक्स साइन थीटा ये आपका प्लस में रहने देते हैं, ठीक है। जोड़ने पे इतना और गुना करने पे चार तिया बारह साइन स्क्वायर थीटा आएगा, इस बात को देखो। तो यहां से अगर जब हम कॉमन लेते हैं, तो यहां से अगर कॉमन लेते हैं मेरे भाई, तो ये आ जाता है थ्री साइन थीटा और यहां से हो जाएगा साइन थीटा प्लस दो, और ये आपका कॉमन लेंगे यहां से तो साइन थीटा प्लस दो इक्वल टू जीरो। तो यहां से अगर देखने को मिला साइन थीटा, आप इसको जितना कैलकुलेशन आगे बढ़ा सकते हैं। तो यहां से देखिए sine theta equal to minus two तो ये कभी नहीं होगा, मतलब यहां से हो जाएगा साइन थीटा का मान अगर बात करें तो ये दो बटा तीन आ जाएगा। तो साइन थीटा का अगर दो बटा तीन आ गया तो यहां पूछ रहा है दो बटा तीन अगर साइन थीटा का आ गया, इसका मतलब ये आपका पी का मान होता है, ये आपका एच का मान होता है, तो बी का मान आपका हो जाएगा पांच का, तीन का स्क्वायर नौ और दो का स्क्वायर चार घट जाएगा तो पांच आ जाएगा रूट पांच। अब जब रूट पांच आ जाएगा तो यहां से रूट फाइव आ गया, जब बी का मान रूट फाइव आ गया तो टेन थीटा की अगर बात करें तो टेन थीटा की अगर बात करें तो टेन थीटा आपका होता है पी बाई बी, तो दो बटा आपका आ गया रूट फाइव। और सेक की अगर बात करें तो एच बाय एच आपका तीन है और तीन रूट फाइव आएगा, तो यहां से आप करेंगे सॉल्व।
अब इसको कंजुगेट मल्टीप्लाई कर दो, बस ये पांच से पांच कट गया और ये रूट फाइव आ गया, option number option number B. इसको तोड़ने में जितना समय लगेगा बस वही आएगा और उसके बाद आप आंसर निकाल देंगे, आराम से आंसर नि, निकाल देंगे, ठीक है, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ गया root five is the right answer ये क्वेश्चंस का, ठीक है। अगले सवाल पे बढ़ते हैं। ये कल भी सवाल आपको बताए थे कि एक्स स्क्वायर माइनस दस x plus nine equal to zero, कल भी हम लोग डिस्कशन कर रहे थे तो ये सवाल शायद आया था। तो यहां से देखो कि इसको ऐसे फैक्टर तोड़ना है कि जोड़ने के बाद माइनस दस एक्स आना चाहिए और गुना करने पर नाइन आना चाहिए। तो यहां से हम तोड़ने की कोशिश करते हैं तो यहां से माइनस नाइन और क्या माइनस वन कर सकते हैं, अगर गुना करेंगे तो नाइन आएगा पॉजिटिव नाइन, और जोड़ने अगर इसको जोड़ते हैं तो जोड़ने पे दस एक्स आएगा। इसका मतलब x की जो मान होगी अगर ये नेगेटिव होगा तो वैल्यू इसका हो जाएगा पॉजिटिव, ये नेगेटिव है तो वैल्यू हो जाएगा वन। मतलब x की मान दो वैल्यू है नाइन और वन, तो इसका मूल आपका जो देखने की बात कर रहे हैं तो x की वैल्यू ये दिया हुआ है, इसका मतलब मूल यही है। आई दोनों का अंतर पूछ रहा है तो दोनों का अंतर कितना है, आठ है, ऑप्शन नंबर सी। बहुत इजी सवाल था, इसमें आपका कुछ भी था, कुछ भी ऐसा नहीं है। ये फोर का C the right answer, C इसका सही उत्तर आ जाएगा। अगले सवाल की मैं बात करूं, अगले सवाल की मैं बात करूं तो यहां से बोला गया है बिंदु ओरिजिन से लेना है, मतलब ये जीरो से जीरो लेना है, है ना। देखो यहां क्या बोला गया है, दूरी मूल बिंदु से, क्या बोला भाई, मूल बिंदु से बोला गया है, मतलब ओरिजिन पॉइंट से इसकी दूरी बोला गया है। तो ओरिजिन पॉइंट से अगर दूरी बोला गया है, ओरिजिन पॉइंट से दूरी, डिस्टेंस आप जानते हैं, डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है, ये मान लेते हैं एक्स वन, ये तो सीधा अगर जीरो जीरो तो जीरो लिखने की कोई जरूरत है नहीं, तो डायरेक्ट क्या करेंगे, इसका स्क्वायर कर, इसका स्क्वायर करेंगे तो देख लो क्या क्या होगा। ओरिजिन से अगर बात करें तो जो दिया हुआ है उसी का सिर्फ क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। जो दिया हुआ है उसी का सिर्फ हम लोग क्या कर देंगे भाई, स्क्वायर कर देते हैं। क्यों? क्योंकि ओरिजिन से x one x x one और वाई वन जीरो हो जाता है, ओरिजिन है तो यहाँ पे जीरो जीरो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, सिर्फ जो दिया हुआ वैल्यू उसी को स्क्वायर कर देंगे। अब एक बात बताइए, ये आ जाएगा a square sine square theta, b square cos square theta, और ये आ जाएगा टू। अगर इतना नहीं भी करेंगे तो आप आंसर बता सकते हैं कि सर इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि यहां पे टू ए बी प्लस में और two B A B minus में कैंसिल हो जाएगा। अब डायरेक्ट हम लिख देते हैं, अब देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा बात को देखिएगा, यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो टू ए बी और ये पॉजिटिव में और टू ए बी निगेटिव में, तो टू ए बी पॉजिटिव और टू ए बी निगेटिव खत्म हो जाएगा। सिर्फ हम यहाँ पे कर लेते हैं कॉस स्क्वायर थीटा और plus b square sine square theta. क्या इस बात को समझ पा रहे हैं भाई? हम डायरेक्ट यहां से क्या कर दिए, यहां का फॉर्मूला वाला टू ए बी पॉजिटिव और यहां से निगेटिव वाला टू ए बी, ये आपका प्लस वाला माइनस वाला कैंसिल हो जाएगा, आपका सिर्फ बच जाएगा A square plus B square, यहां भी A square plus B square बच जाएगा। अब एक बात बताओ मेरे भाई, यहां डायरेक्ट हटा दिए, इस बात को ध्यान रखना, तो ए स्क्वायर ए वाला ए वाला ये दोनों कॉमन ले लिए, तो ए स्क्वायर, तो sine square theta plus cos square theta है ना, sine square theta plus cos square theta. यहां से इसकी वैल्यू क्या होता है वन, इसका भी वैल्यू क्या होता है वन, तो वन वन खत्म हो गया, आंसर आ गया ए स्क्वायर और B square, only option number C, option number C इसका सही उत्तर होगा। तो डायरेक्ट हम लोग क्या किए, यहाँ पे कट कर दिए और डायरेक्ट यहीं से आंसर को हम निकाल लिए और आंसर आ गया। इतना करने की भी जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट ही देख सकते थे कि ये साइन स्क्वायर, इधर भी कॉस स्क्वायर वन हो जाएगा, इधर भी कॉस स्क्वायर, उधर भी साइन स्क्वायर वन हो जाएगा, तो direct A square plus B square इसका आंसर हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं और अगले सवाल को देखते हैं। यहां एक सवाल को समझिएगा, यहां बोला गया है कि ये आपका केंद्र है, निकालना है सीडी का मान निकालना है, सीडी मान निकालना है ये वाला। अब ये केंद्र है और ये केंद्र है तो ये त्रिज्या होगा, ये भी त्रिज्या होगा, ये भी आर, ये भी आर, ये भी आर, ये। और जब ये 70 डिग्री दिया हुआ है, ये जब 70 डिग्री दिया तो इसके सामने वाला जो भुजा होंगे इसकी जो लेंथ होगा, और ये भी 70 दिया तो इसके सामने वाला जो भुजा होंगे वो आपका दोनों बराबर होगा, ए बी और सी डी दोनों बराबर होगा। क्यों? क्योंकि इस त्रिभुज में केंद्र पर जो बना कोण है वो 70 है, यहां भी केंद्र पर जो बना है 70, तो 70 के सामने वाला भुजा, इस एंगल के सामने वाला भुजा दोनों बराबर होगा, ए बी और सी डी दोनों बराबर होगा। तो यहां से सी डी का मान पूछा है तो ए बी का जो मान होगा वही आंसर हो जाएगा, 2.5 सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा, सी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, क्लियर है? तो ये आंसर आ गया 2.5 सेंटीमीटर आ गया। खुशबू सिंह सर टॉपिक वाइज नहीं पढ़ाते हैं, टॉपिक वाइज भी चलेगा, लेकिन अभी अब सेट चल रहा है, आपका सेट हो रहा है, ठीक ना, ये आ गया। अगले सवाल की बात करते हैं। यहां पे कभी भी कैलकुलेशंस मत कीजिएगा। यहां दिया हुआ है एक्स जो है जीरो से बड़ा है, आपको जीरो से बड़ा सोचना है और उसकी वैल्यू निकालना है, मतलब एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर माइनस टू की वैल्यू निकालना है। तो देखो कैसे निकाल सकते हैं, बस आराम से यहां देखने की कोशिश करना। यहां इस इक्वेशन दिया हुआ है और ये जीरो बराबर, ये बराबर जीरो है, इसका मतलब एक चीज देखो कि अगर x की वैल्यू अगर वन रखते हैं तो देखिए ये आपका सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं।
x की वैल्यू अगर वन रखते हैं तो ये भी वन वन टू और यहाँ इंटू वन करेंगे तो two minus two equal to zero. ये x की वैल्यू वन रखने पर, x की वैल्यू वन रखने पर सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। ये x इक्वल टू वन आ गया, जब x इक्वल टू वन आ गया सेटिस्फाई हो गया, तो यहाँ पे वन का स्क्वायर और वन का स्क्वायर और ये टू, यहाँ पे आ गया कितना, माइनस वन, ठीक है, ये माइनस वन आंसर हो गया सी, आंसर हो गया कितना सी। बहुत आसान सवाल था, और ठीक है। गुड आफ्टरनून भाई अश्विन कुमार, अश्विन जी, चलिए माइनस वन इसका सही आंसर आ गया। अगली बात बोला गया किसी आयत, किसी आयत का विकर्ण 15 सेंटीमीटर है और लंबाई 12 सेंटीमीटर है, तो आयत का क्षेत्रफल निकालना बहुत आसान है भाई। एक आयत का फिगर बना दिए यहाँ पे, एक आयत का फिगर बना दिए और ये विकर्ण आपके दोनों विकर्ण क्या होंगे, इसके बराबर होते हैं, और ये आपका दे रखा है 15, जब ये 15 दे रखा है और लंबाई जब 12 दे रखा है तो ये 90 डिग्री एंगल बनता है यहाँ पे, मतलब ये एक समकोण त्रिभुज बन गया। और जब कर्ण 15 है, बेस आपका यहाँ 12 है, तो ये आपका 9 होता है, क्योंकि ट्रिपलेट आप जानते हैं 9 12 15 ये आपका ट्रिपलेट बनता है। तो जब ये ट्रिपलेट बनता है तो यहां से आप डायरेक्ट इसकी एरिया निकाल देंगे। इसका एरिया क्या होगा, एरिया होगा लंबाई चौड़ाई, ये आ गया, कोई दिक्कत, ये आपका 108 is the right answer. Math science EBC EWS हो जाएगा, स्टडी विथ प्रणय कुमार, अब टेंशन मत लो, हो जाएगा, ठीक है। जय श्री कृष्णा भाई, जय श्री कृष्णा। यहां पे देखो साइन फोर थीटा, एक बात समझिएगा, यहां एक बात समझिएगा, साइन टू थीटा बराबर क्या होता है, साइन टू थीटा बराबर होता है साइन थीटा और ये होता है कॉस थीटा। और एक चीज और समझिएगा, कॉस फोर थीटा साइन के रिस्पेक्ट में देखना है तो ये आपका होता है, आप जानते होंगे, सॉरी टू थीटा। एक बात समझिए, यहां अगर टू थीटा है तो फॉर्मूला में देखिए आपका थीटा थीटा इसका आधा हो जाता है। अगर यहाँ टू थीटा है तो यहां भी देखने को मिला कि थीटा हो गया। इसका एक और फॉर्मूला होता है two cos square theta minus one होता है, और भी फॉर्मूला होता है लेकिन उतना कर जानने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ अगर टू थीटा है तो यहाँ भी इसका फॉर्मूला में आधा थीटा होता है। एक बात समझिएगा, अगर ये साइन फोर थीटा है तो इसका फॉर्मूला जब लिखेंगे तो sine two theta into cos two theta होगा, क्योंकि यहाँ जो थीटा है उसका आधा होता है टू थीटा टू थीटा, क्योंकि यहाँ टू थीटा है तो फॉर्मूला में थीटा थीटा।
वन माइनस, अब ये कॉस फोर थीटा का अगर निकालने की बात करें, इसका फॉर्मूला लिखेंगे तो one minus two sine square two theta लेंगे, क्योंकि टू थीटा है तो यहाँ पे आधा थीटा हुआ, तो फोर थीटा है तो यहाँ टू थीटा होगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर बात करें तो टू साइन टू थीटा और कॉस टू थीटा बटा one minus plus one minus one cancel हो जाएगा, माइनस माइनस आपका पॉजिटिव हो जाएगा, ये टू साइन स्क्वायर। यहां से आपका देखने को मिला, ये तो कैंसिल हो गया, एक कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा क्या, कॉट टू। अब किसी को कहिएगा सर ये फॉर्मूला जब यूज करेंगे तो ये टेन थीटा आ जाएगा, नहीं, यहाँ पे आपका वन नहीं कटेगा, है ना, वो वन आपका नहीं कटेगा जिसमें आपका सॉल्यूशंस नहीं हो पाएगा। ये सॉल्यूशंस होने के लिए यही फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ा। ये आपका आंसर आ गया कॉट टू थीटा, तो option number B, option number B cot two theta, option number B आ गया, ठीक है, ठीक है। हम्म, जयप्रकाश का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। यानी विजय का आपका आ रहा है, बहुत बढ़िया। विनोद कुमार कुशवाहा का आंसर आ रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया भाई। स्टडी विद प्रणय कुमार आपका हो जाएगा, आप टेंशन मत लो ना। अब देखो यहां से क्या कर रहा है कि तीन नंबर सवाल में कह रहा है कि एक निश्चित संख्या को पैंसठ से विभाजित किया जाता है तो शेषफल आपका छप्पन बचता है। कोई एक संख्या है न, कोई एक नंबर है, जब इसको पैंसठ से डिवाइड किया तो रिमाइंडर आपका यहां देखने को मिला कि रिमाइंडर बच रहा है कितना, छप्पन। अब जब इसी संख्या को जब तेरह से डिवाइड करेंगे तो यहां याद रखना जो रिमाइंडर है बस उसको तेरह से डिवाइड कर दो। तो रिमाइंडर को जब तेरह से डिवाइड, ये जो रिमाइंडर बचा बस इसी को तेरह से डिवाइड कर दो तो यहाँ पे आपका आ जाएगा तेरह चौका बावन, रिमाइंडर आ जाएगा चार। मतलब यहां से अगर बात करें कि बात करें ये आ गया, ठीक है, शेषफल x प्राप्त होता है, मतलब यहाँ पे ये x का वैल्यू आ गया फोर। अब यहाँ पुट कर दो तो पांच चौक बीस, बीस में से दोगे अठारह, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा अठारह। अठारह का रूट क्या, अठारह का रूट आ जाएगा three root two, option number C, option number C इसका सही उत्तर होंगे। सुरेंद्र जी इस टाइम क्लास वो नहीं, आज अभी सर का छुट्टी चल रहा है, तीन दिन आपके छुट्टी रहेंगे, तीन दिन आपका छुट्टी रहेगा, ठीक है। और क्लास की जो डिस्कशन होंगे, टेस्ट के डिस्कशन मैं ही कराऊंगा, ये चीज आप मान लो, ठीक ना। और सर की अभी क्लास छुट्टी है, तीन दिन की छुट्टी, वो घर चले गए हैं।
अब देखो यहां से ग्यारह नंबर सवाल क्या बोला, एक 22 मीटर लंबी सीढ़ी, एक, एक सीढ़ी है जिसका पाथ जमीन पर है, मतलब जिसका बेस आपका जमीन पर है, दीवार के साथ 60 डिग्री का कोण पर लगाई गई है। यहां समझना कि एक दीवार है, ये एक ये दीवार है और ये आपका धरती है और ये दीवार है। इस दीवार से क्या किया है कि सेना को लगाया गया है, है ना, लैडर इसमें लगाया गया है। ये आपका सीढ़ी है और ये आपका दीवार है और दीवार से इसको क्या किया गया है, लगाया गया है, ठीक है, दीवार से इसको क्या किया गया, लगाया गया। और ये सीढ़ी दीवार के बीच का जो एंगल बना रहा है, देखो यहां क्या बोला है, दीवार के साथ एंगल बनाता है 60 डिग्री का, मतलब ये सीढ़ी इस दीवार के साथ बना रहा है 60, मतलब ये 60 डिग्री है और दीवार सीधा सीधी खड़ा होता है धरती से तो ये 90 डिग्री, तो ये 60, तो ये आपका कितना होगा, 30 होगा। और जब ये 30 डिग्री होता है तो आपको हम बताएं भी इसका रेशियो कल कि जब ये 30 डिग्री होगा तो सामने वाला का रेशियो हो जाएगा 1 और बेस का रेशियो हो जाएगा 2 और इसका रेशियो हो जाएगा कितना, सॉरी 1, इसका रूट थ्री और ये आपका 2 हो जाएगा। ये रेशियो आपको कल हम बताए थे पूरी तरीके से, है ना। एग्जाम क्रैकर बहुत है यार। भूमि से उस बिंदु की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, मतलब भूमि से इस बिंदु की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, इस बिंदु की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, है ना, जहां पर सीढ़ी दीवार को स्पर्श कर रही, सीढ़ी को दीवार को स्पर्श कर रही है। तो यहां से एक बात में सीढ़ी की जो लंबाई दिया हुआ 22 मीटर, ये सीढ़ी की लंबाई लेकिन रेशियो में 2 कह रहा है, मतलब 2 बराबर आपका दिया है कितना 22, तो एक बराबर कितना होगा 11, और यही निकालना है क्योंकि एक यूनिट बराबर ही निकालना है, तो ये आपका 11 मीटर ऊंचा पर सीढ़ी दीवार को टच करेगा, 11 मीटर ऊंचाई पे ये करेंगे, ठीक है। मुकुल भाई सर, अमरजीत सर कहाँ हैं? तो अमरजीत सर घर गए हैं अभी, उसका जो भी क्लास है, है ना, जो भी आपका नाइन टू टेन और सिक्स टू एट की जो क्लास चल रही है वो आपका बंद है अभी, ठीक ना। तो ये आंसर सी इसका सही उत्तर आ गया। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल। यहां बोला गया कि n बराबर दे रखा है, n बराबर ये दे रखा है, तो n का सबसे बड़ा अभाज्य गुणनखंड चाहिए, n का सबसे बड़ा अभाज्य गुणनखंड। जैसे देखिए कोई भी संख्या का मान लेते हैं कि 2, 3, 5 और 7 इस तरीके से दिया हुआ है, तो इसमें बोलेंगे कि सबसे बड़ा अभाज्य गुणनखंड कौन है, तो कहिएगा सर सब, सबसे बड़ा अभाज्य गुणनखंड 7 है, सबसे छोटा कौन है 2। इसी तरीके में यहाँ पे दिया गया है, आपको ये दिया गया है, इसमें निकालना है कि सबसे बड़ा अभाज्य गुणनखंड कौन होगा, इसकी बात की।
सबको गुणा में आपको चेंज करना पड़ेगा, सबको गुणनफल में लेना पड़ेगा। तो देखिए यहां से कैसे इस ले सकते हैं, इस बात को समझिएगा। तीन तिया नौ, तीन चार बारह, ठीक है। यहां से एक देखो, ये दोनों में कॉमन लो, इन दोनों में कॉमन लो बारह। क्यों क्यों लेते हैं इस बात को थोड़ा समय, क्योंकि निगेटिव बारह है, इसको भी गुणनफल में कैसे लाएंगे इस बात को समझेंगे कि यहां भी बारह आना चाहिए, ये बारह तो यहाँ भी गुणनफल में भी बारह आना चाहिए, तो बारह लेंगे तभी तो कॉमन हो सकता है। तो तेरह पर पावर बारह ले लिए, यहाँ तीन पर पावर दो और यहाँ पर आ गया तो तीन पर बारह और यहाँ आ गया कितना बारह। अब यहां से अगर बारह कॉमन लेते हैं तो यहां पे आ गया तीन पर बारह बारह और अब एक बात समझिएगा, बारह इंटू, क्या हम इसको ये ले सकते हैं, इसको इस तरह से लिख सकते हैं, देखिएगा लिख सकते हैं ना, ये आ गया ए प्लस बी में और ये आ गया इतना। तो यहां से देखने को मिला, आप नहीं समझ पाते कि समझने की कोशिश ही नहीं करते हैं, ये बताओ आप समझने की कोशिश ही नहीं करते हैं तो ये आ गया सात सौ उनतीस, तो ये आपका आ गया कितना, आप समझने की कोशिश ही नहीं करते हैं भाई, बारह सभी को समझ में आ रहा है लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है। अब यहां पे एक बात समझिएगा, इसकी गुणनखंड की अगर बात करें तो यहां से n बराबर आपका आ गया इतना बारह, ये आ गया। नहीं समझे तो ठीक है सुरेंद्र फिर से समझाने की कोशिश करते हैं। यहां पे देखिए हम क्या किए हैं, ये जो आपका प्लस में है और ये माइनस में, इसको हमको गुणा के रूप में लाना पड़ेगा, है ना। जब तक गुणा के रूप में नहीं लाएंगे तो इसकी हम ये नहीं पता कर पाएंगे कि फैक्टर कौन सा है, कैसे इसको फैक्टर को ला पाएंगे। तो हमने क्या किया यहाँ पे, यहाँ पे माइनस बारह देखा तो यहां भी हमको बारह लाने की कोशिश की गुणा में, तो कैसे किए, यहाँ पे तेरह तेरह पर पावर बारह कॉमन किए, तो तेरह पर बारह कॉमन अगर किए तो यहाँ पे बच गया आपका तीन पर पावर दो और प्लस तीन पर पावर एक।
तो ये बारह यहाँ पे भी तीन तिया नौ और तीन बारह आ गया, यहाँ भी बारह यहाँ भी बारह, बारह कॉमन लिए तो तीन पर पावर बारह माइनस वन आया, ठीक है। अब इसको हम क्या किए, इस तरीके से लिख दिए, क्या इस तरीके से लिख सकते हैं कि नहीं, तो ये आ गया ए स्क्वायर माइनस किसमें बी स्क्वायर, तो ये आ गया A minus B, A minus B और ए प्लस बी आ गया। इसको तोड़े दो भाग में, ये आ गया ए प्लस बी और ए माइनस बी बारह, तो तीन का पावर छह किए तो सात सौ उनतीस और प्लस वन सात सौ तीस, तीन का पावर छह करेंगे सात सौ उनतीस में से एक जाएगा अट्ठाईस। बताइए इसका और भी अभी फैक्टर होगा भाई, इसका अभी और भी फैक्टर होगा, इसका भी अभी और फैक्टर होगा, लेकिन एक बात बताइएगा इसका जो फैक्टर होगा 73 इंटू टेन, बताइए 73 का कोई फैक्टर होगा, 73 का कोई भी फैक्टर होगा भाई? इस 728 का भी और भी फैक्टर होगा, दो, दो बार में काटेंगे फिर चार बार में तीन बार में इस तरह से काटते जाएंगे, लेकिन बताओ 73 का कोई और फैक्टर होगा? कोई फैक्टर नहीं होगा। इसका मतलब 73 जो है सबसे, सबसे इसका सबसे बड़ा फैक्टर होगा, 73 का सबसे बड़ा फैक्टर होगा, 73 सबसे बड़ा फैक्टर होगा। तो आंसर यहां पे देखने को मिला है कि 73 इसका सबसे बड़ा फैक्टर होगा, ठीक है, क्लियर है, thank you. ये आपका आंसर आ गया। क्या इस बात को समझ पाए? क्योंकि ये 12 एक फैक्टर है, ये 728 भी एक फैक्टर है, क्योंकि इस सत्ताईस सात सौ अट्ठाईस अगर पहले दो से भागा लगाएंगे फिर दो से लगाएंगे, इस तरह से लगाते जाएंगे तो इसका, इसका फैक्टर छोटा हो जाएगा। लेकिन ये 730 को तोड़ेंगे सात तिहत्तर गुना दस, क्या 73 का कोई और फैक्टर हो सकता है? नहीं हो सकता। यहां पूछ क्या रहा है, इस गुणनखंड में सबसे बड़ा अभाज्य कौन गुणनखंड होगा? तो सबसे बड़ा अभाज्य गुणनखंड जो होंगे वो 73 होगा। इसका सही आंसर होगा 73 is the right answer, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल। यहां बोला गया है कि एबीसी जो है, ट्रायंगल एबीसी, ट्रायंगल एबीसी और डीएफ दोनों समरूप है, सिमिलरिटी है, सिमिलर है। सिमिलर में आप जानते हैं कि इसके सभी करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो बराबर होते हैं और एरिया का एरिया अगर कहें तो भुजा के स्क्वायर के बराबर होगा। तो यहां से अगर बात करें इसका A1 मानते हैं और ये A2 मानते हैं, तो यहां से A1 by A2 बराबर होगा इसके साइड्स के एंगल है, ठीक है। और यहां पे हाइट मानते हैं ये H1 है और ये भी हाइट आपका H।
तो आप जानते हैं कि जब दो त्रिभुज सिमिलर होता है, जब दो त्रिभुज सिमिलर होता है तो इसका एरिया का रेशियो इसके क्रॉस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के स्क्वायर के बराबर होता है। तो यहां से हम कहेंगे h1 का स्क्वायर और h2 का स्क्वायर ये भी आपके इसके रेशियो के बराबर होगा। यहाँ पे हम कहेंगे AB का स्क्वायर और यहाँ पे DF का भी स्क्वायर बराबर होंगे। मतलब कोई भी साइड्स के अगर संग, संगत भुजाओं का रेशियो लेंगे सभी बराबर होंगे, लेकिन स्क्वायर में। कब? जब एरिया यहाँ पे दिया रहता है तब। यहाँ पे देखो A1 कितना दिया हुआ है सौ, A2 कितना दिया हुआ है इक्यासी, H1 ये पहले त्रिभुज का आपका हाइट है, सॉरी DF दिया हुआ है, DF आपका कितना दिया हुआ है 63, मतलब ये H2 का मान 63 दिया हुआ है, तो 63 का स्क्वायर और इसका H1, ये स्क्वायर इधर ले आते हैं तो ये रूट आ जाएगा, इधर स्क्वायर करते तो रूट में आ जाएगा, तो रूट आपका दस बटा नौ आएगा। यहां से H1 और 6.3 पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर 10 आ गया, ये कट जाएगा और नौ सत्ती तिरसठ, मतलब H1 का मान आ गया 7, मतलब ABC का जो संगत हाइट है वो आपका ये आ गया कितना सात सेंटीमीटर। ठीक है, सात इसका सही उत्तर है, करेक्ट आंसर है, सेवन इसका करेक्ट आंसर है। कहीं डाउट है क्या भाई? अगर किसी को भी थोड़ा सा भी डाउट है तो आप बता सकते हैं, उसको हम चेक करने की फिर से आपको समझाने की कोशिश। यहां भी देखो सिमिलर सिमिलरिटी लगाएंगे, थेल्स परिमेय यहाँ पे लगेगा। देखो यहाँ पे क्या बोला है, एक त्रिभुज एबीसी में PQ क्रमशः AB AC पर स्थित है। एबीसी एक ट्रायंगल है, PQ AB और AC पर स्थित है। AP का मान दिया है ये वन और ये PB का मान दिया है थ्री, AQ का मान दिया है 1.5 और ये दिया हुआ है 4.5। एक बात समझिए, इसको भी अगर कटेंगे काटेंगे तो ये भी आपका वन रेशियो थ्री आएगा और ये भी आपका वन रेशियो थ्री आ रहा है। तो आपको पूछ रहा है कि ए पी क्यू ये आपका बारह दे रखा है, तो B B P Q C मतलब ये वाला एरिया पूछ। एक बात समझिएगा, अब देखने को ये पता चल रहा है कि इसका जो रेशियो वन है और ये बड़े ट्रायंगल का तीन एक चार, इसका भी वन है, बड़े ट्रायंगल का तीन चार, मतलब हम थेल्स परिमेय से ये कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि इसका जो एरिया होगा इसके स्क्वायर पे डिपेंड करेगा। मतलब यहां से एक बात समझिएगा, त्रिभुज ए पी क्यू और बड़ा त्रिभुज आपका ए बी सी, इसके किसी भी साइड्स के स्क्वायर के बराबर होगा, इसके किसी भी साइड्स के स्क्वायर के बराबर होगा। तो किसी भी साइड ले लो, क्योंकि ये वन है और ये टोटल, ये वन है और ये टोटल आपका चार है, ये भी देख रहे हैं वन है और ये टोटल आपका कितना है चार, ठीक है। तो यहां से हम करते हैं एपी, एपी का मान देखने को बोला गया यहां वन है, अब बड़े त्रिभुज का एक भुजा यहाँ पे वन और थ्री कितना है चार, यहाँ पे एक था और ये आपका तीन है, तो ये आपका स्क्वायर हो जाएगा, ये आपका आ गया सिक्सटीन। तो वन बाई सिक्सटीन आ गया। तो एक बात समझिएगा कि ये आपका रेशियो, इसका रेशियो आ गया वन, तो बताइएगा ये पूरे का आपका सिक्सटीन है, तो इसका आंसर कितना आएगा पंद्रह, इसका आंसर कितना आएगा पंद्रह। एक बात समझिएगा, आपको ये वाला निकालना था, ये वाला आपको निकालना था, तो ये आपका एरिया का रेशियो आ गया वन और ये पूरे बड़े ट्रायंगल का एरिया का रेशियो सोलह, तो सोलह में से एक घटा दिए तो ये आ गया पंद्रह। और यहां पे एक बात बताओ कि एक बराबर दे रखा है बारह, तो पंद्रह बराबर आपका कितना होगा, तो पंद्रह गुना बारह करेंगे तो ये एक सौ अस्सी आ गया। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर आएगा, ठीक है। सुधीर अभी आ, नवीन प्लेटफॉर्म बाय नवीन कुमार सिंह या platform by teachers, platform teachers, वहीं से लाइव है भाई। हम्म, एक सौ अस्सी इसका सही आंसर होगा। क्या इस बात को समझ पाए दोस्त? बोलो कहीं पे इस, इस क्वेश्चंस को समझ पाए कि नहीं, क्लियर है कि नहीं बताओ। एक सौ अस्सी है, ठीक ना, क्योंकि एक यूनिट बराबर आपका बारह है, तो ये पंद्रह यूनिट का निकालना है, है ना, ये पंद्रह यूनिट का निकालना है। इस बात को आप समझ पाना, तो यहां से आपका बी पी क्यू सी का आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक बार और देखो, यहां से फिर से समझो, ये आपका वन दिया हुआ है, ये थ्री दिया हुआ है, तो बड़े ट्रायंगल के लिए अगर बात करें इसकी भुजा कितना होगा चार, ये आपका डेढ़ दिया हुआ है, ये आपका फोर पॉइंट फाइव दिया हुआ है, तो ये भी रेशियो अगर निकालेंगे तो ये वन और थ्री आएगा। यहां से भी देखने को मिला ये चार है, ये आपका वन है, और यहाँ पे ए पी क्यू बटा ए बी सी इसके भुजा के स्क्वायर के बराबर होता है। तो छोटे ट्रायंगल का भुजा यहाँ वन दिया है, वन दिया है, तो ये वन का स्क्वायर। अब बड़े ट्रायंगल का देखा गया तो वन और थ्री फोर का स्क्वायर, एक बटा सोलह आ गया, मतलब ए पी बी, मतलब ये आपका एरिया वन होगा और ये टोटल एरिया सोलह है, तो सोलह में से एक चल गया तो ये एरिया आपका पंद्रह होगा। ये वन बराबर दे रखा है कितना, देखो बारह दिया है, तो पंद्रह बराबर कितना, एक बराबर बारह, तो बारह बराबर पंद्रह, तो यहाँ पे आ जाएगा कितना, ठीक है, एक सौ अस्सी।
इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक ना। कह रहा कि एक घनवाकार टंकी में पच्चीस हजार लीटर पानी है। एक बात समझिए, यहां पे आपका सेंटीमीटर में होगा, मीटर में है और ये लीटर में दिया हुआ है, तो आप समझना कि एक हजार लीटर होते हैं एक, एक मीटर क्यू के बराबर, एक मीटर क्यू के बराबर होता है, ठीक है। तो पच्चीस हजार लीटर जो होंगे ये अगर क्यू के बराबर लिखेंगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, पच्चीस मीटर क्यू आएगा, तो ये आपका पच्चीस मीटर क्यू आ जाएगा, ठीक है। तो ये पच्चीस मीटर क्यू आ जाएगा। तो यहां से देखो क्यू, इसकी घनवाकार टंकी का आयतन निकाल दिए कि नहीं, तो यही आपका क्या होगा भाई, यही आपका क्या होगा, आयतन होगा कि नहीं, हाँ या ना बोलो। अब देखो यहां क्या दिया है, उसकी गहराई इसकी लंबाई का एच है और यहाँ पे एल है और ये भी गहराई लंबाई का एक बटा पांच है, अगर ये एक्स है तो ये एक्स बटा कितना होगा, और चौड़ाई इसकी लंबाई का एक बटा आठ है, लंबाई का एक बटा आठ है मतलब ये एक्स बटा आठ। और जब इसको गुणा करेंगे तो यहाँ पे आयतन निकल जाएगा, आयतन निकल जाएगा और हम लोग के अनुसार आयतन इतना, लेकिन क्वेश्चंस में आयतन दिया हुआ है कितना, थर्टी, ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है। अब यहाँ से देखो यहाँ एक्स गुना एक्स गुना एक्स, तो ये एक्स क्यूब आ गया, और पच्चीस गुना एक सौ पच्चीस इंटू आठ, एक्स की वैल्यू चाहेंगे तो एक सौ पच्चीस का क्यूब रूट आ गया पांच और आठ का आ गया दो, ये आ गया कितना, दस सेंटीमीटर आ गया। लेकिन यहाँ पूछ रहा है लंबाई की माप पूछ रहा है और लंबाई की माप एक्स माने और एक्स बराबर आपका आ गया दस, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर, ठीक है, क्लियर है, बी आंसर होंगे, ठीक ना। गुरुजी मेरा फर्स्ट क्लास है, पेड कहाँ से लेना है, तो चंद्रमोहन तिवारी पेड क्लास आप प्लेटफॉर्म बाय नवीन कुमार सिंह पे जाएंगे और वहां पे अपना जो आप टॉपिक परचेज करना चाहते हैं, चाहे मैथ्स का, चाहे साइंस का, चाहे हिस्ट्री का, जो भी आप परचेज करना चाहते हैं वहां पे जाएंगे और स्लाइड हर लगा हुआ है, ठीक है ना, वहां पे आप जाके परचेज कर लें। अगर तब पर भी अगर आपको दिक्कत होता है तो आप नंबर ले लेंगे और नंबर पे फोन कर लेंगे, है ना, वहां पे नंबर दिया होगा तो आप फोन कर लेना भाई, ठीक है। तो यहाँ पे ये आंसर आ गया, कोई दिक्कत भाई? रिजल्ट में अभी आपको देरी हो सकता है, है ना, मेरे ख्याल से अभी देरी आपका बीस बीस पच्चीस दिन की देरी हो सकती है। देखो यहां से क्या बोला, सोलह में क्या बोला, दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले बड़े बारह गोलाकार गेंद को ऊपर तक पानी से भरे हुए बाल्टी में डुबाया जाता है, तो बाहर निकले हुए पानी को बीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक बेलनाकार जार एकत्रित किया जाता है, तो जार में पानी की ऊंचाई कितनी है? बात को समझिएगा कि एक बात समझिएगा मेरे भाई, एक बात समझिए, एक गोला है और इस तरह से गोला कितना है, बारह गोला है, इस तरह से बारह गोले आपके दिए हुए हैं, ठीक ना, बारह गोले दिए हुए हैं। अब बारह गोले को क्या हुआ कि एक बाल्टी में पानी भरा हुआ था, इस बारह गोले को उस बाल्टी में डाल दिया गया, उस बारह गोले को बाल्टी में डाल दिया। जब बाल्टी में डालेगा तो पानी का लेयर बढ़ेगा और पानी लेयर बढ़ेगा तो वो पानी नीचे जाके गिर जाएगा, और जब पानी जब नीचे जाके गिर जाएगा, ठीक है, जब ये पानी नीचे जाके गिरेगा तो वो जो पानी जो गिरने वाला होता उसको एक बेलनाकार में बर्तन में रख दिया जाता है। तो बेलनाकार बर्तन में अगर रख दिया जाता है, ठीक है, बेलनाकार बर्तन में जब रख दिया जाता है तो बेलनाकार बर्तन में पानी की ऊंचाई कितना होगा, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, देखो यहाँ पे बारह गोले का आयतन, अब इसी के वजह से पानी बाहर हुआ, तो पानी जितना बाहर हुआ और वो पानी को एक बेलनाकार जार में रखा गया, मतलब बारह गोले का आयतन, बारह गोले का आयतन एक बेलना बर्तन का आयतन के बराबर होगा, क्योंकि बारह गोले जो उस बर्तन में डाला गया था, जैसे ही बारह गोले डाला गया तो पानी ऊपर हुआ, और पानी जितना ऊपर हुआ मतलब बाहर होने लगा, तो जो पानी बाहर गिरा उसको डाल दिया क्या, एक बेलनाकार जार में डाल दिया। तो ये बेलनाकार जार में डाले हुए पानी कैसे हुआ, क्योंकि डाला गया था, तो इसकी जो आयतन होगा, इसका जो विस्थापन होगा, इससे इसको डालने से वही विस्थापन इसमें पानी डाल दिया गया, मतलब इसकी आयतन इसके आयतन के बराबर होगा। तो बारह into four by three pi, त्रिज्या कितना दिया हुआ भाई, दस सेंटीमीटर, एक हजार, और यहाँ पे बेलनाकार का होगा पाई आर स्क्वायर, बाहर निकाले गए पानी को बीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, मतलब इसमें बीस दिया हुआ है, और इंटू एच, एच ऊंचाई तक आपका पानी यहाँ पे इसमें रखा गया, एच ऊंचाई तक इसमें पानी क्या हुआ, मान लिया इतना पानी बढ़ गया इसमें डालने पे, काट लो, पाई से पाई कट गया, जीरो जीरो काट दिए, ये कट गया चार बार में, और दो दूनी चार, चार से कट गया, यहां से एच का मान आ गया दस चौक चालीस, मतलब चालीस ना, चालीस सेंटीमीटर आंसर का ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी। गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। <laughs> चलिए क्लियर है, तो ये आपका आंसर। कोई डाउट है अगर तो बताओ भाई, कोई डाउट है यहाँ तो, तो बताओ, नहीं ना। अब देखो अंठावन और बत्तीस दोनों मिलकर नाइन्टी होता है, बयालीस और अड़तालीस ये भी नाइन्टी होता है। जब भी अगर थीटा वन और थीटा नाइन्टी, थीटा वन और थीटा टू नाइन्टी डिग्री होता है, तो ये कॉस थर्टी टू और ये साइन, साइन फिफ्टी एट, साइन फिफ्टी इसी को हम चेंज कर देते हैं, इसी को चेंज कर देंगे किसमें, कॉस, सॉरी इसी को चेंज कर देंगे किसमें, साइन फिफ्टी एट में, और ये कट गया, यहां बच गया आपका तीन। इसी को चेंज कर देते हैं किसमें, साइन फोर्टी टू, और ये कट गया, यहां बच गया तीन, तीन और तीन छह हो गया, आंसर सिक्स इसका सही उत्तर हो गया। ठीक है, बहुत आसान था भाई, सिक्स इसका सही आंसर हो गया। ठीक है, यहां पे बोला गया त्रिभुज एबीसी में भुजा बीसी पर डी एक ऐसा बिंदु है, यहां देखो क्या है, ए है, बी है और सी। यहां पे डी एक ऐसा बिंदु है, ये सॉरी लंब नहीं है, यहाँ लंब नहीं बोला गया है, यहाँ पे लंब नहीं बोला गया है। अब देखो यहाँ पे कह रहा कि ए डी सी ये एंगल, बी ए सी ये एंगल, ये अगर थीटा है ये भी आपका थीटा होगा। अब एक बात समझिएगा कि छोटे ट्रायंगल ये वाला और बड़े ट्रायंगल, छोटा ट्रायंगल एडीसी और बड़े ट्रायंगल एबीसी दोनों समरूप होगा। यहां पे ट्रायंगल ए बी सी समरूप हो जाएगा ट्रायंगल एडीसी। कैसे होगा भाई? एक एंगल आपका देखिए ये थीटा है और बड़े ट्रायंगल में ये थीटा कह रहा है बराबर है, और ये ये थीटा ये एंगल छोटे त्रिभुज में ये एंगल और बड़े त्रिभुज में ये एंगल दोनों कह रहा है बराबर होगा कि नहीं, कॉमन है कि नहीं? तो थीटा एंगल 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 से आप कह सकते हैं कि ये त्रिभुज आपका समरूप है। जब ये त्रिभुज समरूप है, जब ये त्रिभुज समरूप है तो हम कह सकते हैं कि थीटा के सामने वाला, थीटा के सामने वाला भुजा बीसी और थीटा के सामने वाला भुजा एसी बराबर होगा थीटा के बेस वाला, थीटा के बेस वाला, ये थीटा एंगल है तो इसका बेस आपका ए सी और थीटा का बेस आपका डी सी, ये भी बराबर होगा, ठीक है। अगर ये समरूप हो गया तो, तो बीसी की अगर बात करें तो बीसी आपका पूछ रहा था तो यहाँ पे बीसी को ज्यों का त्यों रख देंगे, सीबी या बीसी दोनों एक ही होगा। और सीए की अगर बात किया या एसी की बात किया तो ये 12 दे रखा है और एसी की देख रखा है यहाँ पे भी 12, और यहाँ से सीडी की अगर बात करें तो सीडी आपका 8 दे रखा है। यहाँ से चार दूनी आठ, चार तिया, यहाँ से छह, बीसी की अगर बात करें तो ये आ गया अठारह सेंटीमीटर, अठारह सेंटीमीटर आंसर आ गया इसका सही आंसर। गुरुजी संडे वाला क्लास रेक्टेंगल का लोड करवा दीजिए, ठीक है, ये इसका आंसर आ गया भाई, इतना आ गया। ये बात को समझना क्योंकि ये त्रिभुज और ये बड़े त्रिभुज समरूप हो गया। कैसे समरूप हुआ कि छोटे त्रिभुज में थीटा और बड़े त्रिभुज में थीटा एक, एक, एक एंगल बराबर हुआ, और दूसरा यहां देखने को मिला कि ये एंगल बड़े त्रिभुज में भी और छोटे त्रिभुज में क्या हुआ, कॉमन था। ये आपका क्या था, कॉमन था। जब कॉमन है दो, दो ट्रायंगल आपका क्या बोलते हैं, दो एंगल आपके बराबर हो गए, तो हम कह सकते हैं कि दोनों त्रिभुज आपका क्या है, समरूप है, ठीक है। चलिए ये आंसर आ गया। कोई डाउट है तो अगर बताना, तो यहाँ पे अगर कोई डाउट है तो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल। करा कि एक लंबवृत्तीय वृत्तीय लंबवृत्तीय शंकु का आयतन दे रखा है, इसके आधार की त्रिज्या दे रखा है, तो वक्र पृष्ठीय पूछ रहा है, मतलब एक शंकु है, ये आर है और ये आपका हाइट है और ये आपका आर दे रखा है कितना, तो शंकु की जो आयतन होता है, एक बात बताइए हम लोग के अनुसार ये आता है बाईस बटा सात R square seven into seven into, लेकिन हम लोग के अनुसार इतना है, लेकिन क्वेश्चन में आयतन बोल रखा है सो सात से सात कट गया, यहां से बाईस से काटेंगे तो बाईस से कहीं बाईस, अठासी, बाईस चौका अठासी, ठीक है, सात दूनी चौदह, मतलब एच बराबर यहाँ पे आ गया कि जब एच बराबर ये सात है, ये छह आ गया, एल बराबर आप जानते हैं छह का स्क्वायर छत्तीस और सात का स्क्वायर उनचास, तो ये आ गया आपका, कोई डाउट नहीं है। क्यों निकाले एल की भाई, यहां पूछ रहा है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है, बोला वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब C S A, curve surface area पूछ रहा है, और कर्व सरफेस एरिया की अगर वॉल्यूम की बात करें तो ये आता है pi R L, pi R L, L का मान आपका पचासी, सात से सात कट गया तो ये आ गया बाईस रूट पचासी इसका सही आंसर होगा, सी is the right answer, C इसका सही आंसर होगा। विनोद जी कह रहे हैं वो अठारह का, ठीक है, सी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। यानी विजय कुमार ठीक है, खुशबू कुमारी ठीक है, सुरेंद्र ठीक है भाई, रुपेश कुमार ठीक है भाई, सभी का आंसर आ रहा है, बहुत अच्छी बात है भाई, इतना आ गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, है ना, अगले सवाल पे बात करते हैं और अगले सवाल को देखते हैं कि यहाँ पे वर्तमान आयु का अनुपात दिया हुआ है नाइन इस टू टेन और ग्यारह साल बाद ये दे रखा है टेन इस टू कितना, मतलब इस बात को समझिएगा भाई, ये आपका शिव का दिया हुआ है और ये आपका दिलीप का दिया हुआ है, ये आपका वर्तमान का है और ये ग्यारह वर्ष बाद का दिया। एक बात समझिए, ग्यारह साल बाद इसमें भी ग्यारह साल जुटा, इसमें भी ग्यारह साल जुटा, तो देखो यहां पे भी एक साल बढ़ रहा है, एक यूनिट बढ़ रहा है, यहां भी देख रहे हैं एक यूनिट बढ़ रहा है। एक यूनिट बढ़ने का वजह क्या था, क्योंकि ग्यारह साल बाद का अनुपात दिया था, मतलब एक यूनिट इसलिए बढ़ा क्योंकि ग्यारह साल बाद है, मतलब एक यूनिट बराबर ग्यारह वर्ष की बात किया गया है। तो यहां से पूछ रहा है शिव और दिलीप का वर्तमान, शिव और दिलीप की वर्तमान एक यूनिट बराबर ग्यारह वर्ष, तो नौ यूनिट बराबर ये निन्यानवे और ये ग्यारह है एक सौ दस वर्ष, निन्यानवे वर्ष और एक सौ दस मतलब ऑप्शन नंबर आपका क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ई आ जाएगा, ठीक है भाई, क्लियर है, बोलो, ठीक है, हाँ ई इसका सही आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। कोई डाउट नहीं है। नौ से विभाज्य होने पर, तो नौ से विभाज्य होने का नियम आप जानते हैं, कहते कि अंकों का योग अगर ये नौ से विभाज्य हो गया तो वो पूरी संख्या नौ से विभाज्य होगा, मतलब sum of digit, sum of digit अगर नौ से विभाज्य हो गया तो वो पूरी संख्या किससे कटेगा, नौ से आपका डिविजुअल हो जाएगा। तो देखते हैं कौन से नौ से कट रहे हैं, जहां से कटता काटते चल जाओ, सात दो नौ पेयर बनाते चल जाओ, छह तीन नौ चार एक पांच, यहाँ रिमाइंडर बच गया, मतलब ये नौ से नहीं कटेगा, नौ कट गया, सात दो नौ कट गया, ठीक है, आठ आठ सात पंद्रह, मतलब ये भी नौ से नहीं कटेगा। यहाँ पे देखने को मिला पाँच चार नौ, नौ से खत्म, आठ सात पंद्रह तीन अठारह, मतलब ये नौ से कट जाएगा। ऑप्शन नंबर सी नौ से आपका कट जाएगा, ठीक है, option number C. Vinod Kumar Kushwaha क्या बोल रहे हैं भाई फिर से? यहाँ पे देखो वर्तमान में एज नौ था, ये दस था, ग्यारह साल बाद ये दस और ग्यारह हो गया, तो दस से ग्यारह एक यूनिट बढ़ा, नौ से दस एक यूनिट बढ़ा। एक यूनिट बढ़ने का वजह क्या था? क्योंकि दस साल बाद दिया था, एक बराबर ग्यारह, सॉरी ग्यारह बाद एक यूनिट बराबर ग्यारह साल, ग्यारह बढ़ा एक का ग्यारह साल के बाद के लिए एक यूनिट बराबर ग्यारह साल निकालना है वर्तमान, तो ग्यारह नौ निन्यानवे, ग्यारह दस एक सौ दस, ये आ गया, ठीक है, आंसर हो गया सी, इसका सही आंसर। अगली सवाल की बात करते हैं। यहाँ पे एक बात समझो, करा कि one plus three plus four plus five plus seven plus seven plus ten plus nine plus के प्रथम फोर्टी पदों का योग क्या होगा। देखो एक चीज है, फोर्टी पदों की एक चीज यहाँ देखने को मिल रहा है, इस तरीके से देखो, एक एक पद को छोड़कर देखो, क्या ये एकदम कांस्टेंट रूप से बढ़ रहा है कि नहीं। ये एक चार सात आपका कितना होगा, ये ट्वेंटी टर्म्स होगा, फिर प्लस तीन चार, नहीं होगा, तीन चार पांच सात नौ, ये भी कितना होगा, ट्वेंटी टर्म्स। इसको अलग अलग जोड़ लो। यहां से देखने को मिला कि a बराबर कितना है वन, a बराबर वन है और d बराबर देखो अंतर कितना है तीन का, तो d बराबर यहाँ, यहां से देखो a बराबर कितना है तीन, यहाँ पे d बराबर कितना आ गया। एस एन फॉर्मूला लगा लो, एस एन फॉर्मूला आप जानते हैं एन बाई टू और टू ए, क्या यही होता है ना भाई, बता दो क्या यही फॉर्मूला होता है ना, बोलिए भाई क्या यही फॉर्मूला होता है ना, कोई डाउट यहां तक नहीं है, बोल दीजिए। अब यहां से हम देखेंगे यहाँ पे एन, एन कितना है ट्वेंटी टर्म, तो ट्वेंटी बाई टू टू ए, तो यहाँ पे दो इकाई दो हो जाएगा, प्लस एन माइनस वन, तो एन आपका बीस टर्म है, बीस में से एक गया कितना उन्नीस, और उन्नीस गुना तीन ये आ जाएगा, प्लस बीस बटा दो टू ए, तो टू ए मतलब तीन दूनी यहाँ कितना छह, और यहाँ भी बीस टर्म होगा मतलब उन्नीस गुना।
ये आपका कट गया दस बार में, उन्नीस तिया संतावन और दो फिफ्टी नाइन, ये आ गया पांच सौ नब्बे। और यहां से अगर हम काटते हैं तो उन्नीस दूनी अड़तीस और अड़तीस और छह, तो अड़तीस और छह चौवालीस, चौवालीस मतलब ये आ गया नौ चार तेरह आ गया, आंसर आ गया तो option number C, option number C इसका सही आंसर होगा। Thank you Surendra. ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, ये आंसर ना। अब आगे बढ़ते हैं। यहां पे देखो दो संख्याओं का एचसीएफ अगर 29 दिया हुआ है और एलसीएम का दो फैक्टर दो गुणनखंड आपका दिया है 15 और 13। एक बात समझिएगा, एक बात समझिएगा, एक एग्जांपल से आप समझाने की कोशिश करते हैं, इस बात को थोड़ा सा समझने की कोशिश करो भाई। जैसे हम कह रहे हैं 14 और यहां पे मान लेते हैं 28, या तो यहां पे मान लेते हैं 14 नहीं मान करके आप जो मानना है मान लो 15 और यहां पे मान लो आप 35। एक बात समझेंगे, यहां पे अगर एचसीएफ की बात करते हैं तो यहां पे 5 इंटू थ्री लिखेंगे और यहां पे भी 5 इंटू कितना लिखेंगे 7। इसका मतलब क्या होगा, अगर एचसीएफ निकालेंगे तो एचसीएफ आपका हो जाएगा कितना 5, और एलसीएम की अगर बात करेंगे तो एलसीएम आपका हो जाएगा 105। एक बात बताइए, एचसीएफ भी इसको कट करेगा कि नहीं? देखो एचसीएफ एलसीएम को देखो पूरी तरह से डिवाइड करेगा, जी हाँ पूरी तरह से डिवाइड करेगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि एलसीएम एचसीएफ जो 5 आया एलसीएम 105 हुआ तो एचसीएफ से भी ये पूरी तरह से कटेगा एलसीएम। इसका मतलब क्या हुआ, इस बात को समझिएगा कि अगर एचसीएफ 29 है और एलसीएम एक फैक्टर एलसीएम का जो फैक्टर दिया हुआ है, तो एलसीएम का जो फैक्टर दिया हुआ है ये 15 गुणा 13 और एक आपका फैक्टर नहीं होगा, नहीं दिया, क्योंकि एचसीएफ अगर 29 है तो ये भी 29 से कटना चाहिए। इसका मतलब एक फैक्टर आपका जो तीसरा फैक्टर होगा वो 29 होगा, और 29 होगा तो इसमें दो संख्याओं में से बड़ी संख्या क्या होंगे, तो बस क्या करो, इसको बड़े वाले टर्म से गुना कर दो, छोटी वाला निकालना है तो इसको इसके वाले टर्म से गुना कर दो। 29 गुना अगर 15 करते हैं, 15 नमा पैंतीसा से 15 दूनी 30 और 3 एक सौ।
पंद्रह नंबर पैंतीस से पंद्रह फोर्टी थ्री हो जाएगा। ये answer option number A, option number A, ठीक है। जन्मेजय कुमार नहीं, चार सौ छह नहीं होगा, चार सौ छह नहीं होगा भाई, चार सौ छह नहीं होगा, ठीक है। रिंग आप ऑफिस वाले नंबर पे फोन कर लेंगे भाई, ठीक है, आपको वहीं से इंफॉर्मेशन, सही इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। मुझे ये पता नहीं है, आप वहां से इंफॉर्मेशन ले लेंगे। अगर ये छोटा संख्या बोलता तो उनतीस को तेरह से गुना कर देते, ठीक है। अगर छोटा बोलता तो उनतीस को तेरह से गुना कर लेते, ठीक ना। यहां बोला गया कि चौबीस में किसी समूह के व्यक्तियों की औसत आयु, व्यक्तियों की औसत आयु पैंतीस है। किसी समूह में, समूह में कितने व्यक्ति थे ये पता नहीं है, तो ये मान लेते हैं कि समूह में टोटल इकतीस व्यक्ति थे। अब ये इकतीस व्यक्ति, सॉरी एक्स व्यक्ति थे, तो एक्स व्यक्ति और प्रत्येक का यहां बोला गया है कि पैंतीस वर्ष का है। इस तरह से एक्स आदमियों का कितना होगा, तो यहां पे हम लोग क्या किए, पैंतीस एक्स लिख ली। अब कह रहा है कि जो सही औसत से 2.5 वर्ष अधिक था, जो सही औसत से क्या था, 2.5 अधिक था। अब देखो यहां क्या बोला गया, क्योंकि ये 2.5 अधिक होने का वजह क्या था, वजह यह था कि दो व्यक्ति की आयु क्रमशः 29 और 22 वर्षों के बजाय त्रुटि वर्ष आप ले लिए, इतना ले लिया गया, दर्ज किया गया। तो देखो यहां पे लिया कितना गया भाई, ये गलती से लिया गया है, तो यहां पे आ जाएगा चार तीन सात, एट पॉइंट फाइव, ये गलती से लिया गया। ये जो एक्स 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 आदमियों का पैंतीस था, इसमें गलती से लिया गया, तो पहले जो गलती से लिया गया उसको हटा दो, तो 73 इसमें मौजूद था, इसमें 78.5 को हटा दिए, क्योंकि जो गलती से लिया गया है वो उसको हम क्या करेंगे, बाहर कर देंगे। और जब गलती वाला हम बाहर कर देंगे और सही वाले को अंदर करेंगे, तो ये सही वाला था तो नौ दो ग्यारह और दो इक्यावन, ये सही वाला था, इसमें हम लोग गलती वाले को हटा देंगे और सही वाले को अंदर डाल देंगे, तो ये 51 आया। तो अब एवरेज देखो कह रहा है कि दो वर्ष अधिक था, अब दो वर्ष कम हो जाएगा, मतलब ये जो 35 था ये ओरिजिनल आपका एवरेज नहीं था, ये दो ढाई वर्ष ज्यादा था तो ढाई वर्ष कम हो जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा कितना, और कितने लोगों के लिए, लोग तो उतना ही, दो गया और दो अंदर आया, मतलब उतने ही आदमी थे, उतने ही व्यक्ति थे, तो ये आ गया, इतना आ गया कैलकुलेशन। अब कैलकुलेशन आसान कर दो तो ये इधर आके घटेगा, तो ये आ जाएगा 2.5, सॉरी प्लस में आ जाएगा, ठीक है। और यहां से अगर काटे तो ये 5.
आठ में से एक गया और ये आपका आ गया, ये कट जाएगा आपका ग्यारह बार में, तो x बराबर हो कितना, मतलब वही व्यक्तियों की संख्या पूछ रहा है, है ना, व्यक्ति की संख्या पूछ रहा है, व्यक्ति की संख्या आप x माने थे और यही तो आपका पूछ ही रहा था, समूह में व्यक्तियों की संख्या कितना है, ऑप्शन नंबर ग्यारह। व्यक्ति की संख्या पूछ रहा है, ऑप्शन आपका क्या हो गया, A is the right answer, A इसका सही आंसर। ठीक है, ठीक है सुरेंद्र आपका गलत है, आप फिफ्टीन लाए हैं, फिफ्टीन नहीं होगा, ये इसका सही आंसर होगा। क्या इस बात को समझ पाए भाई? जो गलती था उसको बाहर किए और जो सही था अंदर किए, तो ये त्रुटि वाला एवरेज था, मतलब 2.5 था, जो एक्चुअल में एवरेज था उससे इतना अधिक था तो उसे कम कर दिए, ये आपका एक्चुअल में एवरेज हो जाएगा। ठीक है, नहीं समझे? चलो फिर से समझाने की कोशिश कर। मतलब मेरे पास यहां पे एक्स व्यक्ति था, एक्स व्यक्ति था और एक्स व्यक्तियों का एवरेज की अगर बात किया गया तो सभी का एज जो था वो 35 इयर्स था, तो 35 गुना एक्स कर दिए, टोटल एवरेज, टोटल जितना भी व्यक्ति था उसका एज पता चल गया टोटल, तो एज यहाँ पे 35 था। अब देखो यहाँ क्या बोला गया क्वेश्चंस में, कह रहा कि 35 वर्ष था, एक्स आदमियों का 35 वर्ष था तो 35 एक्स कर दिए, जो सही औसत से ढाई वर्ष अधिक था, जो एक्चुअल में एवरेज था उससे ढाई अधिक था, इसका मतलब एक्चुअल में जो एवरेज था वो 32.5 रहा होगा, है ना, 32.5 रहा होगा। कैसे देखो कैसे क्या हुआ, क्योंकि दो व्यक्ति की आयु 29 और 22 लेना था, मतलब जोड़ना था 29 और 22, लेकिन उसके जगह पर ही जोड़ लिया कितना, 38.5 और 40 जोड़ लिया, मतलब ये इतना ज्यादा जोड़ लिया, 78.5 जोड़ लिया ज्यादा, लेकिन यहां पे आपको जोड़ना था कितना, इक्यावन, लेना था इक्यावन लेकिन ले लिया 78.5, तो 78.5 त्रुटि वाला को बाहर कर दो, तो बाहर इसको कर दिए, मतलब ये नहीं लेना था इसको बाहर कर दिए, और जो लेना था आपको लेना था 51 उसको अंदर कर दिए प्लस 51, ये माइनस घटा दिए, गलत वाला को घटा दिए और सही वाले को जोड़ दिए, तो अब जो जेन्युइन एवरेज आएगा, जेन्युइन एवरेज 2.5 से अधिक था तो इससे 2.5 कम होगा, मतलब 32.5। कितने आदमी के लिए, वही एक्स आदमी के लिए एक्स यहां कर दिए, तो सॉल्यूशन किए तो एक्स का वैल्यू आपका 11 आ गया, ये इसका सही आंसर है। ठीक है, देख लेना। आगे बात करते हैं, यहां से एक समलंब चतुर्भुज है, एक समलंब चतुर्भुज है, एक समलंब चतुर्भुज है, ये ए बी सी डी, ठीक है।
बीसी ये समानांतर है, पैरेलल है, मतलब ये और ये दोनों आपके समानांतर लाइन है। ए बी बारह सेंटीमीटर दे रखा है, मतलब ये आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर दे रखा है, और डीसी आपका जो दे रखा है वो सेवेंटी टू दे रखा है। अब कर विकर्णों का मध्य बिंदु, ये विकर्ण यहां से यहां मिला दिए और ये विकर्ण यहां से यहां मिला दिए, तो विकर्णों का जो मध्य बिंदु होता है, इस बात को समझना, विकर्ण का जो मध्य बिंदु मतलब ये विकर्ण का मध्य बिंदु यहां मान लेते हैं, इस विकर्ण का मध्य बिंदु यहां मान लेते हैं, ये दोनों को मिला है ना, मान लेते हैं इसको एम और एन। ये विकर्ण का मध्य बिंदु मतलब इधर और इधर ये बराबर होगा, इधर और इधर आपके बराबर होंगे, तो ये विकर्णों का मध्य बिंदु हो गया। तो एम एन अगर निकालने की बात करें तो इसका एक फॉर्मूला होता है, आप टेंशन मत लेना। फॉर्मूला होता है बड़ी समांतर भुजाओं में बड़ी भुजा ए बी और समांतर भुजाओं में छोटी भुजा डी सी बटा दो होता है। ए बी मान आपका बारह और डी सी मतलब कितना seven point two, two point four centimetre आ गया आंसर। ठीक है, इतना आ गया। कोई दिक्कत है तो बताओ, क्या यहां तक कोई प्रॉब्लम है भाई? 2.4 सेंटीमीटर आंसर आ गया, तो ये एक आंसर आ गया 2.4 centimetre is the right answer. यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ये विकर्णों का मध्य बिंदु है, ये विकर्णों का आपका क्या है, ये मध्य बिंदु है, ये मध्य बिंदु है, विकर्णों का मध्य बिंदु है, और एम एन बराबर होता है मतलब समांतर भुजाओं में सबसे बड़ी भुजा और समांतर भुजाओं में सबसे छोटी भुजा का अंतर का आधा कर देंगे, ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, सी इसका सही आंसर होगा। सुनील कुमार आप गलत बता रहे हैं, ठीक है, सी आप गलत बता रहे हैं। एक चुनाव में दो उम्मीदवार के लिए पड़े मतों का अनुपात फोर इस टू नाइन थे, दो कैंडिडेट थे और दोनों कैंडिडेट पे चुनाव जो पड़ा था, दो कैंडिडेट पे खड़ा हुआ था और दोनों उम्मीदवारों को जो वोट मिला है वो फोर रेशियो आपका नाइन मिला है। यदि जीते हुए उम्मीदवार, तो बताओ इस, इस दोनों में आपको जीतने वाला कौन लग रहा है? मतलब ये आपका जो ज्यादा वोट लाएगा जीतने वाला, और जो कम वोट लाएगा वो हारने वाला होगा। तो जीतने वाले उम्मीदवार इतना मत प्राप्त किया, मतलब नाइन बराबर आपका दिया हुआ है इतना। निकालना है कि हारे हुए उम्मीदवार को कुल कितना वोट मिला, निकालना आपको इंटू फोर कर दिए, ये आंसर आ जाएगा। इसको आप कैलकुलेट कर लेना, हम कर देते हैं, आप देख लेना। नाइन इकाई नाइन, जीरो, नौ अठी बहत्तर, नौ नौ इक्यासी, नौ नौ इक्यासी, तीन आ गया, तो नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस बावन आ गया, नौ पचे पैंतालीस, कहाँ पे है देखो तो भाई, फोर थ्री, कहाँ पे गलती की है देख लो, आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। तो, तो यूनिट डिजिट को देख लेंगे कहाँ पे गलती की है, जीरो नाइन नौ नौ में इक्यासी तीन नौ तिया सत्ताईस तीन तीन छः, ठीक है ठीक है ठीक है, यहाँ पे गलती की, नौ छक चौवन, ठीक है चौवन और यहाँ से छः ये आ जाएगा नौ, ठीक है। तो यहाँ यूनिट डिजिट गुना करें नौ चौक छत्तीस, तो यहाँ पे अगर जो भी वैल्यू आएगा यूनिट डिजिट आपका सिक्स आएगा, ठीक है, और नौ चौक छत्तीस चार ये ऑप्शन आ जाएगा, आ जाएगा, ठीक है। यूनिट डिजिट सिक्स दे रहा है, ये आपका सिक्स, आपका ये बी इधर राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ठीक ना, ये आंसर हो जाएगा। अब देखो जब भी sine theta plus sine square theta one है तो इसका भी वैल्यू वन होगा। क्वेश्चन उल्टा भी पूछ सकता है कि cos theta plus cos square theta one है और यहां से पूछ देगा साइन स्क्वायर थीटा और यहां से साइन पर पावर फोर थीटा, इसका भी आंसर क्या होगा, वन होगा। क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है, ये भी पूछ सकता है। देखो कैसे बनाएंगे, ये साइन स्क्वायर थीटा उधर चल गया तो ये one minus sine square theta हो जाएगा कि नहीं भाई, और ये आपका आ जाएगा साइन थीटा और ये आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा होगा कि नहीं भाई। पूछ क्या रहा है, कॉस स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस पर पावर फोर थीटा की अगर बात किया गया है, निकालेंगे। जब भी इसको निकालने की अगर कोशिश करते हैं तो यहां से देखो कॉस स्क्वायर थीटा क्या है, साइन थीटा मान लेते हैं, कॉस स्क्वायर साइन थीटा है तो ये पावर फोर है तो यहां हो जाएगा क्या, साइन स्क्वायर थीटा, और ये वन है, आंसर इसका वन हो जाएगा। क्वेश्चन आपका इस तरह से भी रह सकता है, इस तरह से भी रह सकता है, दोनों तरीके से रह सकता है, और आंसर आप ये निकाल देना, ठीक है, आंसर ये निकाल देना तो ये आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई, ये आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल। किसी वृत्त के चतुर्थांश, किसी भी वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल, वृत्त का चतुर्थांश मतलब एक वृत्त ये है, इसका जो चतुर्थांश की बात किया मतलब ये वाला पूरा भाग, वृत्त का चौथा टुकड़ा है ना, तो वृत्त का चौथा टुकड़ा की अगर बात किया तो यहां से देखो इसका एरिया क्या होगा, क्षेत्रफल दे रखा है pi by nine metre square, तो इसका हम लोग के अनुसार कितना होगा, पूरे वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, चतुर्थांश है मतलब चौथा भाग, पाई से पाई कट गया तो आर बराबर आ जाएगा टू बाय, कोई दिक्कत है? त्रिज्या ही पूछ रहा है ना, अरे भाई चार ऊपर जाएगा तो चार बटा नौ आर स्क्वायर चार बटा नौ, तो आर बराबर कितना होगा, दो बटा तीन हो जाएगा, इसका सही आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये आंसर, ठीक है। और जन्मेजय कह रहे हैं टीजीटी में 93 आ रहा है सर, रिजल्ट हो जाएगा, बहुत बढ़िया भाई हो जाएगा, टेंशन मत लो। उत्तीर्ण होने हेतु आवश्यक अंक 40% चाहिए, मतलब पास होने के लिए, मतलब किसी भी एग्जाम में पास होने के लिए 40% अंक मुझे चाहिए हर हाल में, 40% अंक चाहिए हर हाल में। करा किसी छात्र को 250 अंक मिलते हैं परंतु वो फिर भी 38 अंक से फेल हो जाता है, इसका मतलब क्या हुआ कि वो भाई, वो भाई साहब 250 अंक लाया लेकिन तब पर भी वो फेल हो गया, लेकिन वो और कितना अंकों से फेल हो गया, 38 अंकों से वो फेल हो गया। तो ये 38 अगर जोड़ देंगे तो वो भाई साहब क्या होगा, पास हो जाएगा। तो इधर पास मार्क का कितना 40% और यहाँ पास दोनों बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये भी पास को डिनोट कर रहा है और ये भी पास को डिनोट कर रहा है। तो यहाँ से हम तो 40% यहाँ लिखेंगे तो ये आपका, अगर यहाँ पे बात किया गया कि ये 40% इतना है तो ये आपका 28 8 8 ये 40% का मान है, तो इसका 100% निकालना है, तो 1% का निकाल दिए और ये 100% का इसमें निकाल देंगे। यहाँ से परसेंट परसेंट कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल और 4 से इसको काटेंगे, ये आपका आ गया इतना, मतलब ये आपका अधिकतम अंक मैक्सिमम ये आ जाएगा 720, ये इसका सही आंसर। सी सी कैसे जी तो भाई ये आंसर। ठीक है। सुनील कुमार आप कह रहे हैं, इसमें आप बता रहे हो कहाँ पे, ठीक तो है।
ये आपकी महाभारत बैच है जो मैथ्स में 80 मार्क्स के टोटल होंगे, जिसमें जीएसबी को जीएसबी आपका इंक्लूड है 40 मार्क्स का। 10 जून को स्टार्ट हुआ था। ये आपका बारह निन्यानवे में आपका कोर्स ये मिल रहा है। ये बेसिक टू एडवांस लेवल का चलेगा, ये बेसिक टू एडवांस लेवल है ना, बेसिक टू एडवांस लेवल का होंगे। तो ये आप अगर चाहें तो खरीद सकते हैं, जिसको जरूरत है 4.0 के लिए, ये 4.0 के लिए आप खरीद सकते हैं, जिसको इसमें अगर चाहिए, ठीक है। इसमें बेसिक टू एडवांस लेवल की पूरी क्लास चलेगी, दो घंटे की रेगुलर क्लास है। करा किशोर को कोई वस्तु इतना रुपया में बेचने पर 20% की हानि होती है, मतलब एक इकहत्तर सौ साठ रुपया में जब बेच रहा है तो ये आपका सेलिंग प्राइस है। अगर इसको सेलिंग प्राइस में कह रहा है बीस परसेंट की हानि हो रही है, मतलब ये आपका अट्ठासी परसेंट के बराबर है। निकालना क्या है कि तीस परसेंट लाभ प्राप्त करने हेतु इस वस्तु को कैसे बेचना चाहिए, तो ये एक परसेंट का मान आ गया एक सौ तीस परसेंट का आपको निकाल, परसेंट परसेंट कैंसिल हो गया, ठीक है। तो यहां से काट दो और बीस परसेंट तो ये अस्सी हो जाएगा ना, जीरो से जीरो कट गया, आठ से इसको कटाएंगे तो अठी अठी चौसठ, चौसठ सात छिहत्तर, आठ आठ नमा बहत्तर, आठ पंच चालीस, ठीक है। पांच यूनिट ऑप्शन नंबर ये आ जाएगा। यूनिट नंबर, यूनिट देखिए पाँच या पंद्रह, यूनिट आपका पांच आ जाएगा एक ही ऑप्शंस में ना। रिस्क लेना चाहेंगे तो आप डायरेक्ट मार के आगे बढ़ सकते हैं, नहीं तो गुना कर लेना। रिस्क अगर चाहें तो आप ये कर सकते हैं, तो बिल्कुल ठीक है कोई भाई। तो यहाँ पे ग्यारह हजार छह सौ आपका पैंतीस इसका सही उत्तर आ गया भाई लोग, ठीक है, बहुत बढ़िया आ गया सभी का आंसर। यहां बोला गया है कि इसका इकाई अंक, इकाई अंक क्या होगा? इकाई अंक यहां पे तीन गुना छह गुना एन बराबर है, इसका इकाई अंक कह रहा है। हम लोग के अनुसार इकाई अंक ये होगा, लेकिन क्वेश्चंस में दिया हुआ है ये, तो छह तिया अठारह, इसका भी इकाई अंक आठ हो जाएगा, आठ गुना और ये एन प्लस। तो इसको क्या कर लो, बाय ऑप्शंस बना लो, ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, इसको बाय ऑप्शंस बना लो, है ना। ये अपने मन से इसको सोचने की जरूरत नहीं है। और बाय ऑप्शन देखो, अगर एन बराबर छह मानते हैं तो छह मानते हैं, आठ छह अड़तालीस, यहाँ पे आठ होगा और छह दो आठ, यहाँ भी आठ होगा, दोनों बराबर हो गया। ऑप्शन नंबर ए इसका सेटिस्फाई हो गया। और भी होगा क्या? आठ इकाई आठ नहीं होगा, आठ आठ चौसठ, आठ दो दस नहीं होगा, ये ऑप्शन तीनों नहीं होगा, ऑप्शन ए आ जाएगा, इसका सटीक आंसर हो जाएगा, ए इसका सटीक आंसर होगा, ठीक है। कोई बात इसमें कोई दिक्कत है तो बताओ भाई।
ठीक है, चलिए यहां इसको हम बाय ऑप्शंस बना दिए। अब इसमें एक एक करके चेक करने की जरूरत नहीं था। अब देखो 2880 रुपया को बांटा, 2820 रुपया को बांटा गया है, तो दो तरीके से बांटा गया है। एक में बोला गया है कि एबीसी में विभाजित किया जाना चाहिए था, एबीसी में सही रूप में विभाजित किया जाना चाहिए था, जो three is to four is to. तो यहां पे देखने को मिला कि ये आपका 12 है और ये 2820 निकालना है। ए का ए की त्रुटि क्या आ गई, ए को कितना लाभ हुआ, ए का निकालना है तो यहां से पहले ए का निकालिए, सही रूप में जो निकालना था ए का निकालिए, तो ये आपका 4 से कट गया, तो ये आपका सात चौक अट्ठाईस और चार पंचे बीस, ये आ गया 705 रुपया ए को मिलना था। लेकिन क्या हुआ, इसको बांट दिया भाई, बांट दिया one by three, one by four, one by five में, मतलब गलती से क्या किया, इसको इस रूप में बांट दिया। तो ये फ्रैक कभी भी रेशियो फ्रैक्शन के रूप में नहीं रहता, अगर फ्रैक्शन के रूप में है तो हरो कैल्शियम लेकर सभी में गुना कर दो, तो यहां भी 60, यहां भी 60, यहां भी 60 होगा, तो ये कट जाएगा कितना, बीस या साठ, ये 20 का रेशियो होगा, और ये आपका हो जाएगा कितना, 15 का रेशियो, और ये हो जाएगा आपका कितना, 12 का। कभी भी रेशियो फ्रैक्शन के रूप में नहीं रहता, अगर फ्रैक्शन के रूप में रहता है तो हरों कैल्शियम लेकर प्रत्येक टर्म में गुणा कर देंगे, तो ये 20 15 12 आ गया। अब ये पूर्ण संख्या के रूप में आ गया, तो यहां पे आ गया ये 47, 47। तो यहां से देखने को मिला कि इसमें भी 2820 रुपया ही बांटा था, यहां भी 2820 रुपया बांटा था और यहां भी 2820 रुपया बांटा था। तो यहां पे 47 यूनिट बराबर 2820 निकालना है। ठीक है भाई, कोई दिक्कत है यहां तो बताओ, कौन सा क्वेश्चन नहीं समझे भाई बताओ जल्दी, कौन से क्वेश्चंस आपको समझ में नहीं आया वो चीज बताओ भाई, है ना। मतलब यहाँ यूनिट डिजिट 2 है, सात छक बयालीस, मतलब यहाँ पे आ जाएगा ये 60 और ये साठ दो बारह एक सौ बीस, मतलब गलती से एक को मिला है 1200 और सही मिलना था इतना, तो बताओ त्रुटि कितना हुआ, तो त्रुटि हो गया आपका सात पांच बारह, मतलब ये आ गया चार सौ पंचानवे की त्रुटि हुआ, ऑप्शन बी। कहां पे डाउट हुआ भाई सुनील, नहीं समझे, कौन से क्वेश्चंस नहीं समझ पाए? 32 नंबर, 32 तो अभी समझा रहे हैं। अरे भाई देखो यहाँ पे 28 या नियन या नियत किया गया था कि 2820 रुपया को एबीसी में बांटे जाना था और इसको इस अनुपात के अनुपात में विभाजित किया जाना था, लेकिन गलती से वो इस रूप में बांट दिया one by three, one by four और वन बाई फाइव में बांट दिया, तो त्रुटि से ए को कितना लाभ होता है। तो एक बात समझिएगा, अगर इसको सही रेशियो में बांटा जाता है, सही रेशियो में बांटा जाता है, सही रेशियो में बांटा गया तो तीन चार पांच में टोटल आपका बारह आ गया, बारह बराबर अट्ठाईस सौ बीस। और निकालना ए का त्रुटि की बात किया तो ए का त्रुटि से बात किया, अगर बी का बोलता है यहां भी बी निकालते, यहां भी बी निकालते, लेकिन ए के बारे में बोला गया ए निकाले, यहां से तीन गुना कर दिए, तो ए को आया सही, सही रूप में लेना था, अगर सही रूप में बांटना था तो ए का मान आ गया कितना, सात सौ पांच आ गया। लेकिन गलती से अगर बांटना था तो गलती से देखा गया इसका रेशियो यहाँ पे बीस पंद्रह बारह आ गया, तो गलती से इसको देखा गया बारह सौ रुपया आ गया, तो गलती के कारण इसको लाभ कितना हुआ, चार सौ पंचानवे का लाभ हुआ। यही तो आपका आंसर पूछ रहा था कि लाभ त्रुटि के कारण से इसको लाभ कितना हुआ, तो चार सौ पंचानवे इसका सही आंसर होगा। सात छक बयालीस, छह चौक चौबीस, ठीक है, छह साठ बार में कट रहा है ये, सैतालीस इसको साठ बार में कट रहा है, तो साठ दूनी बारह, मतलब छह दूनी बारह, एक बारह सौ हो जाएगा। सुरेंद्र आप कहीं गलती किए होंगे, आप देख लो एक भाई, एक बार आप देख लो, ठीक है। चलिए अगले सवाल की बात करते हैं, अगला सवाल को देखते हैं। यहां से करा ए और बी किसी काम को 25 दिन में करता है, ए प्लस बी किसी काम को बोला गया है, ये 25 डेज में इस काम को क्या कर रहा है, कंप्लीट कर रहा है। अब कह रहा है कि छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट, छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट तीस दिनों में कर सकता है, तो छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट को आप लिख सकते हैं दो बटा तीन, और दो बटा तीन भाग को तीस परसेंट, तो पूरा भाग को अगर बात करें तो ये तीस उलट के गुना कर देंगे तीन बटा दो, तो ये आपका आ गया, तो ये आ गया आपका कितना, मतलब बी पूरे काम को, बी पूरे काम को 45 दिन में करेगा, तो बी पूरे काम को कितना डेज में, 45 डेज में काम को कंप्लीट करेगा। तो सबसे पहली बात है, मुझे यहां पे टोटल वर्क चाहिए, तो टोटल वर्क ले लो भाई, 45 और 25 में अगर एलसीएम करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 225, मतलब 225, 25 नमा और ये 45 पंचे, ये आपका पर डे का वर्क आ गया। इस बात को समझो, पर डे का वर्क आ गया। अब देखो यहां क्या बोला गया है, अब आगे पढ़ो, आगे क्या बोला गया है। कह रहा ए अकेले उसी काम को चार बटा पंद्रह भाग कितने दिनों में काम को करेंगे, किसका, इस काम का कितना भाग।
चार बटा पंद्रह भाग, चार बटा पंद्रह भाग, तो पंद्रह पंद्रह ही दो सौ पच्चीस, अब पंद्रह चौका साठ, मतलब ये इतना चार बटा पंद्रह भाग आपका बीस आ गया। अब इसी काम को कौन कर रहा है, ए करेगा। तो ए देखो, ए का पहले यूनिट निकाल लो। एक बात समझो भाई, बी अकेले पांच यूनिट काम करता है और ए और बी दोनों मिलकर नौ यूनिट काम करता है, तो बी पांच कर रहा है तो ये कितना करेगा, चार, मतलब एक दिन में एक कितना काम करेगा, चार, मतलब ये कट जाएगा, आपका आंसर आ गया कितना, fifteen days, option number A, option number A. कोई दिक्कत है बोलो, कोई प्रॉब्लम है यहां तक? कम कर दीजिए, ठीक है। चलिए समझ पाए यहां तक कोई डाउट है तो बोलो। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल, अगले सवाल की बात करते हैं और अगले सवाल को हम लोग फिर देखते हैं। अगले सवाल यहां पे बोला गया है, यहां पे बोला गया है कि कोई नाव 30 किलोमीटर की दूरी धारा के विपरीत दिशा में तीन घंटे में जाता है। धारा के विपरीत दिशा में मतलब यहां से यहां कोई डिस्टेंस था और धारा आपका इस दिशा में चल रहा है, धारा इस दिशा में चल रहा है और नाव आपका इधर से स्टार्ट हुआ, नाव आपका इधर से स्टार्ट हुआ और इधर चल रहा है धारा के अपोजिट। जब धारा के अपोजिट में चलेगा, है ना, नाव जब धारा के अपोजिट में चलेगा, छियासठ कहां गया सर, कहां पे छियासठ, कौन सा चैप्टर भाई? सुनील छियासठ कहां गया सर, कहां पे छियासठ है भाई? तो ये अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा था। अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है, ये x minus y opposite direction में, हम इसको नाव की चाल मानते हैं, y को धारा की चाल मानते हैं। अपोजिट डायरेक्शन में घटता है और ये टोटल आपका 30 किलोमीटर है और ये 30 किलोमीटर कितने घंटे में, तीन घंटे में जाता है, तीन विपरीत दिशा में तीन घंटे में। तो ये आपका आ गया 10 किलोमीटर। और दिशा में एक घंटे में दूरी तय करती है। अगर नाव इस दिशा से अगर निकलता है तो इस दिशा में जाता है, धारा के दिशा में जा रहा है, तो दोनों की चाल जुट जाएगा और ये एक घंटे में दूरी तय करता है, एक घंटे में वही दूरी तय करता है, इसकी चाल आपका हो जाएगा तीस किलोमीटर बराबर।
तो 30 किलोमीटर पर आवर हो गया। तो यहां पूछ रहा है कि शांत जल में, मतलब जल आपका क्या है, शांत है, मतलब इसमें कोई प्रभाव नहीं है, मतलब और उस नाव में 60 किलोमीटर की दूरी, मतलब यहां से यहां 60 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, मतलब यहां धारा कांस्टेंट है, धारा की कोई स्पीड नहीं है, मतलब धारा y बराबर जीरो है। तो यहां से x की वैल्यू निकाल लो, x की वैल्यू माइनस और प्लस में दिया रहता है, दोनों को जोड़कर 40, इसको दो से डिवाइड कर देंगे तो बड़ी का वैल्यू निकल जाएगा, बड़ी मतलब x की चाल, तो x की चाल मतलब नाव की चाल 20 किलोमीटर, तो 60 60 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लेगा शांत जल में, तो 60 बटा बीस, ये आपका आ गया तीन घंटा। तय करने में लिया गया समय, ठीक है, तीन घंटा आंसर हो जाएगा, बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बोट एंड स्ट्रीम आपका क्या है, कमजोर है, ठीक है। मैं कभी भी इसका आ, एक मैराथन लेकर चलाऊंगा तो इसमें आपको ये क्लियर कर देंगे, ठीक है। बहुत आसान है, तीन कॉन्सेप्ट है, वही तीन कॉन्सेप्ट अगर आप करना चाहेंगे तो तुरंत ही आंसर आ जाएगा, ठीक है। पैंतीस की अगर बात किया गया तो पैंतीस में बोला गया कि 2014 में कॉलेज, इतना पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, यहां पढ़ो, डायरेक्ट क्वेश्चन पे आओ। जब भी इस टाइप की क्वेश्चन आए तो डायरेक्ट क्वेश्चन पे आओ। यहां करा 2014 में कॉलेज सी में कितने प्रतिशत विद्यार्थी दाखिल हुए, तो लगभग दशमलव का एक स्थान तक सही लेना है, ठीक है। किसमें, 2014, तो 2014 को ही देखेंगे। किसमें, कॉलेज सी में, कॉलेज सी में, तो कॉलेज सी में 340 विद्यार्थी था, कॉलेज सी में टोटल 340 विद्यार्थी था। और ये टोटल की अगर बात किया गया है तो टोटल कितना स्टूडेंट होगा, तो 420 और 480, 900, 900 और 900 और 400, कितना है देख लो, 900 और 400 बताओ जोड़ के जल्दी, तेरह सौ अस्सी, तेरह सौ और तीन दो पांच, तीन दो पांच छह, बीस, दस, देखो इतना आ रहा है क्या, चलो इतना आ रहा है, देख लो भाई।
बज रहा है, ठीक है। तो यहां से इसकी अगर बात करें तो ये आप काट लेना तो ये आपका आ जाएगा चौंतीस सौ, चौंतीस सौ और दो सौ, ये वन पॉइंट, ठीक है। तो हमको लगता है कि 16.9% होगा, देख लेना, ये आप अपने खुद से कर लेना, खुद से इसको सॉल्व कर लेना, ठीक है, खुद से इसको सॉल्व कर लेना। ये 16.9% आएगा, ऑप्शन नंबर बी आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। कैलकुलेशन आपका काम है। यहां पे इस क्वेश्चन को समझिएगा। एक सिक्का नौ बार उछाला जाता है, एक सिक्का को नौ बार उछाला गया, एक सिक्का को नौ बार उछाला गया है, है ना, एक सिक्के को नौ बार उछाला गया तो नौ बार उछाला गया तो टोटल यहां पे देखने को मिला कि टू पर पावर नौ, और टू पर पावर नौ मतलब ये आपका पांच सौ बारह होगा, है ना। टू पर पावर नौ इसका मतलब यहां से अगर बात करें तो ये टोटल कैसेस जो होंगे, टोटल इसमें जो कैसेस होंगे, केस होंगे, तो वो टोटल केस आपका पांच सौ बारह होगा। यहां कह रहा है कि अधिकतम दो पट आने की प्रायिकता क्या होंगे, तो अधिकतम दो पट, इसमें देखो जो आपका सिक्का है अधिकतम दो पट आने की प्रायिकता क्या होंगे इसके बारे में आपको निकालना है। मतलब यहां से अगर बात करें पट, पट मतलब होता है टेल, पट मतलब क्या होता है भाई, ठीक है, टेल। अगर दो पट की बात करें तो मान लेते हैं अधिकतम दो, जैसे मान लेते हैं कि जीरो टेल आया, मतलब टेल आपकी नहीं आया, जीरो आ जाए, तो यहां से आ जाएगा कि टोटल आपका नाइन बार उछाला गया, नौ बार जब उछाला गया तो नौ सी जीरो क्या आ जाएगा, नौ सी जीरो आ जाएगा। तो नौ सी जब जीरो आ जाएगा तो यहां पे देखने को मिला नौ सी जीरो हो जाता है, एन सी जीरो डायरेक्ट आपका हो जाता है वन, ये आपका वन। अब जब उछाला गया तो यहां से देखेंगे कि वन टेल आने की अगर प्रायिकता देखते हैं तो वन टेल आने की प्रायिकता अधिकतम कहां तक देखना है, दो तक देखना है। तो यहां से आ गया आपका कितना, ये आपका आ गया नाइन ही आ जाएगा, ठीक है, ये नाइन हो जाएगा। अगर यह एन सी, एन सी वन आ गया तो यही आपका एन ही हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दो, दो टेल आने की प्रायिकता यहाँ पे देखते हैं, दो टेल आने की अगर देखते हैं, दो टेल लाने की अगर बात करते हैं, प्रायिकता नहीं मतलब कॉम्बिनेशन निकालने की अगर बात करते हैं, तो यहां से आ गया नाइन सी, यहां से आपका आ जाएगा कितना, आप इस फॉर्मूला को यूज कर लेना, आपको हम डायरेक्ट यहाँ निकाल दे रहे हैं, इस फॉर्मूला को यूज कर लेना, ठीक है। तो यहाँ फैक्टोरियल एन, फैक्टोरियल एन और यहाँ से आ जाएगा आर और यहाँ पे एन माइनस आर होगा, ठीक है। आप इसको फॉर्मूला यूज कर लेना तो यहाँ से डायरेक्ट हो जाएगा आपका, दो लाएंगे तो आठ नौ।
नौ चौक छत्तीस, ये आपका आ जाएगा छत्तीस, ठीक है। आप निकाल लेना इसको, ठीक है ना, ये खुद से आप निकाल लेना, इसमें आप देख लेना, ठीक है। या फिर इस फॉर्मूला से आप इसको निकाल लेना, हम यहाँ पे निकाल दिए। यहाँ जीरो टेल आने और वन टेल और दो टेल आने की अगर बात करते हैं तो टोटल यहाँ पे जोड़ेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा पैंतालीस और एक छियालीस। इसकी अगर प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं, इसकी अगर प्रोबेबिलिटी की अगर बात करते हैं, प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं तो छियालीस, टोटल केस आपका 512 है, उसमें से छियालीस बार आपका हो जाएगा आंसर आ जाएगा, ठीक है, छियालीस बार इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको काटेंगे तो ये आ गया ट्वेंटी थ्री और ये आ गया आपका कितना दो सौ छप्पन, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा। कहीं पे अगर डाउट है तो एक बात बताना मेरे भाई, ठीक है, यहाँ पे अगर कोई डाउट है तो देख लेना। यहाँ से अधिकतम दो तक तो जीरो टेल आने की, एक टेल आने की, दो टेल आने की। अगर बोलता अधिकतम तीन, तो यहाँ से एक और निकालते, तीन टेल की निकालने की बात करते तो मैक्सिमम आपका केस 512 होंगे, इसमें आपका अधिकतम छियालीस बार टेल आएंगे दो तक, तो यहाँ पे आएगा तिरपन बटा दो सौ छप्पन सही उत्तर, ठीक है। यहां बोला गया कि पीई जीरो है, पीई जीरो है, घटना असंभव घटना कहलाती है। यदि किसी खेल में जीतने की प्रायिकता जीरो थ्री है, यदि किसी खेल में जीतने की प्रायिकता जीरो पॉइंट थ्री है तो उसमें हारने की प्रायिकता क्या होगी? तो देखिए जीरो पॉइंट थ्री को अगर पॉइंट हटाते हैं तो ये आ गया दस बटा तीन, ये आपकी जीतने की प्रायिकता है, तो हारने का कितना होगा? हारने का आपका हो जाएगा सात बटा दस, मतलब ये आंसर आ जाएगा। डायरेक्ट इसमें से दस में से घटा देना है, बस सीधा सीधी एक में से घटा देना है, एक में से घटा देना है, आंसर आ जाएगा। बहुत आसान है, इसमें कोई डाउट है नहीं, दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसमें सिर्फ एक में से इसको घटा देंगे तो ये आंसर आ जाएगा। एक कैलकुलेशन है, ये कैलकुलेशन आप खुद करना, यहाँ पे हम सिर्फ आपको तरीका बता दे रहे हैं कि इसका औसत माध्य निकालना है। इसमें माध्य निकालने की बात किया गया है, तो माध्य निकालने की अगर बात किया गया तो माध्य यहाँ पे नौ है, तो माध्य अगर बात करें तो ये दोनों के बीच में आपका हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव। मतलब यहां से अगर माध्य निकालना है तो यहाँ पे जो डिजिट है, जो अंक है, जो आपके यहाँ पे लोअर लिमिट और यहाँ पे अपर लिमिट जो एक सब वर्ग में दिया हुआ है, इसके बीच का लेना थ्री पॉइंट कितना फाइव। यहाँ पे देखो कितना आ जाएगा।
थ्री पॉइंट फाइव लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा दस पॉइंट फाइव और यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे सत्रह पॉइंट फाइव और यहाँ से अगर देखेंगे सत्रह पॉइंट फाइव, इक्कीस तीन, चौबीस पॉइंट फाइव, बीच वाला टर्म लेना है, माध्य अगर निकालना है तो अट्ठाईस में से तीन जोड़ेंगे तो इकतीस पॉइंट फाइव और ये जब जोड़ेंगे तीन तो अड़तीस पॉइंट फाइव और ये जब जोड़ेंगे यहाँ आ जाएगा पैंतालीस पॉइंट फाइव। कोई डाउट है देख लो। सर मैंने कल की बैच लिया हूँ, क्या हुआ तो कल की बैच लिया है भाई बताओ। हम्म तो साढ़े ठीक है, चलिए अब जब लिए हैं तो यहाँ पे देखो ये बीच का है तो बारंबारता ये मतलब 3.5 कितना बार 19 बार आ रहा है, तो यहाँ पे आप गुना कर लो, इसको गुना करके लिख लो, यहाँ पे लिख लो 10.5, इसको गुना करके लिख लो, ये आपका 17.5 गुना करके लिख लो, ये आपका 24.5 गुना करके लिख लो, यहाँ भी 31.5 गुना करके लिख लो और यहाँ पे 38.5 गुना करके लिख लो। और ये आपके कैलकुलेटिव सवाल है, ये आप पूरा कैलकुलेटिव। अब यहाँ से जो गुना करके आएगा, यहाँ से जो गुना करके टोटल आएगा, टोटल जो गुना करके आप लिखेंगे भाई दो से भाग कर रहे हैं नेक्स्ट सर, ठीक है, इसको आप कर लेना भाई। इसमें हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट, यहाँ पे क्या करेंगे तो ये आपके यहाँ पे इसको क्या करेंगे, यहाँ पे जोड़ने के बाद आप जोड़ लेना खुद से। अब इसको इस टोटल नंबर से डिवाइड कर देना तो आठ तीन ग्यारह, ग्यारह एक बारह, बारह एक दो, बारह दो चौदह, चौदह छह बीस, बीस पांच पच्चीस, पच्चीस और नौ चौंतीस, मतलब यहां से इसको जो डिवाइड करेंगे कर लेना, ये आपका काम है, इतना आप करने की कोशिश करना, ठीक है। तो यहाँ आपका चौंतीस, दो एक तीन छः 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 सात छः तेरह, तेरह और पाँच अठारह, अठारह और चार बाईस, बाईस दो चौबीस, चौबीस और यहाँ तीन, ये आगे सत्तर, इससे डिवाइड करेंगे तो जो आंसर आएगा वही आप निकाल लेना, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आ, आ जाएगा, आंसर आ जाएगा सी, इसका सही आंसर आ जाएगा, ठीक है, सिक्स पॉइंट फाइव। ये आप कर लेना, सभी को जोड़कर आप लिख लेना, गुना करके लिख लेना, ये आपका काम है, इसमें उतना समय लॉस करने की कोई जरूरत नहीं है।
एक सप्ताह में चाय का एक बैग का वजन है 350 केजी, 280 केजी, 340 केजी, 270 केजी, 360 केजी, 310 केजी। इसका प्रास निकालना है। इसका अगर प्रास निकालना है तो प्रास बराबर होता है रेंज, रेंज इसको रेंज बोलते हैं, तो रेंज इसको रेंज बराबर होता है maximum, maximum term minus minimum term कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा प्रास। रेंज को ही प्रास बोलते हैं। तो मैक्सिमम देखने को मिला है कि मैक्सिमम यहां से आ गया कितना, देख लो, मैक्सिमम 360 होगा, मैक्सिमम 360 होगा। और मिनिमम की बात करेंगे तो मिनिमम आपका हो जाएगा 270, मिनिमम हो जाएगा 200 कितना 70, तो ये आ जाएगा कितना 90 आ जाएगा। Option number, option number C इसका सही आंसर आ जाएगा, सी इसका सही आंसर आ जाएगा। ठीक है, कॉल करो टीम को। तो क्या हुआ सुषमा? अब आगे देखो, यहां बोला है समीकरण आपका ये दिया है और वो समीकरण बिंदु P alpha और बीटा पे एक दूसरे को काटता है। यहां देखिए दो लाइन है और ये दोनों लाइन यहां पे कट करता है। मान लेते हैं ये आपका जो कट करता है ये P पे कट करता है और P आपका अल्फा और B। ये लाइन मान लेते हैं ये five x minus two y equal to minus one है और ये लाइन आपका मान लेते हैं यहां से एक बात समझेंगे, अगर यहां से एक बात करने की कोशिश करते हैं, इक्वेशन सॉल्व करते हैं दोनों इक्वेशन, तभी तो जब ये दोनों को प्रतिच्छेद कर रहा है मतलब ये x और y का जो वैल्यू निकलेगा ये दोनों को सेटिस्फाई करेगा, ये अल्फा और बीटा का जो वैल्यू है दोनों को सेटिस्फाई करेगा, मतलब ये आपका माइनस वन आएगा और यहां से माइनस थ्री एक्स। इसको कैलकुलेट कर दो, कैलकुलेट कर दो, यहाँ पे कितना गुना कर देंगे, दुगना, यहाँ पे भी दुगना, यहाँ पे दुगना, देखो दो दूनी चार, ये कैंसिल हो गया, पांच दूनी दस, दस में से तीन गया, यहाँ पे सात एक्स और यहाँ पे दो है माइनस, तो यहाँ आ गया सात, ये कट गया, एक्स बराबर आ गया कितना, जब x बराबर माइनस वन आ गया कहीं भी पुट कर दो, तो यहाँ पे अगर हम पुट करते तो यहाँ से आप y का मान निकाल लो, पुट करते हैं माइनस वन, तो माइनस वन पुट करेंगे तो ये फाइव आ गया और फाइव उधर चल जाएगा तो माइनस सिक्स और ये आ जाएगा y बराबर कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो यहां से आप देखने को मिला x बराबर इतना आ गया और y बराबर आपका वो प्लस में आएगा चार हो जाएगा, तो यहाँ दो हो जाएगा, ठीक। ये प्लस में इधर आएगा पांच तो आपका हो जाएगा माइनस में है ना, तो प्लस पांच तो चार, चार से दो कट जाएगा, आपका आ जाएगा इतना, ठीक है। Y बराबर आपका आ जाएगा माइनस टू, तो y बराबर यहाँ माइनस टू, इसका मतलब x, x जो है अल्फा है, दूर x जो है अल्फा है और y जो है बीटा है, आ गया, ठीक है। निकालना क्या है, two alpha, two alpha, alpha का मान यहां से आ गया माइनस टू और माइनस माइनस प्लस तीन दूनी छह, ये आ गया चार, इसका सही answer option number, option number. तो यहां तक आपके पूरे क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हो गए। तो ये आपके टोटल क्वेश्चंस आपके 40 क्वेश्चन का डिस्कशन हो गया।